हेलो फ्रेंड्स, मैं अजीत कुमार आपके YouTube channel competition community पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? आशा करते हैं आप सब लोग काफ़ी अच्छे होंगे। दोस्तों, जिस प्रकार से एक नन्हे से बालक को कॉन्फिडेंस गेन करने के लिए, आगे बढ़ने के लिए अपने पिता की उंगलियों का सहारा चाहिए होता है, ठीक इसी प्रकार से इंडिया में जितने भी ऑब्जेक्टिव पैटर्न के एग्जाम होते हैं, जितने भी ऑब्जेक्टिव पैटर्न के एग्जाम होते हैं, इन सभी में सफल होने के लिए विद्यार्थियों को प्रैक्टिस सेट की आवश्यकता होती है। बिल्कुल सही समझ पा रहे हैं, वन डे एग्जाम जितने भी होते हैं, जितने भी ऑब्जेक्टिव पैटर्न के एग्जाम होते हैं, उन सभी में सफल होने का एक ही मात्र साधन चाहिए होता है, do more and more practice. ज़्यादा से ज़्यादा आप प्रश्नों का अभ्यास करें, अपना कॉन्फिडेंस और स्पीड और एक्यूरेसी गेन करें और एग्जाम में सफल हों। तो इसी आप सबों की इसी आवश्यकता को मद्देनज़र रखते हुए, ध्यान में रखते हुए आपका ये जो कंपटीशन कम्युनिटी यूट्यूब चैनल है, इस पे हम सब लोग पहले से आपके लिए कई सब्जेक्ट अवेलेबल करवा रहे हैं। जीएस का प्रैक्टिस सेशन आपको मिल रहा है वीडियो के माध्यम से, मैथ का प्रैक्टिस सेशन आपको मिल रहा है वीडियो के माध्यम से, रीजनिंग का प्रैक्टिस सेशन आपको मिल रहा है वीडियो के माध्यम से। अब हम लोग इसमें English को भी इंक्लूड करते हैं, क्योंकि आपके बहुत सारे एग्जाम में और ऑलमोस्ट हर एग्जाम में English तो आता ही है। ठीक है, अब ये अलग बात है कि किसी एग्जाम में English का लेवल थोड़ा हाई होता है, किसी एग्जाम में English का लेवल थोड़ा लो होता है। ठीक है, तो इन सभी को ध्यान में रखते हुए हम लोग आज से आपको English पढ़ाना यहाँ पे शुरू करेंगे और यहाँ पे हम आप सभी से ये आशा करेंगे कि आप सब लोग इससे ज़्यादा से ज़्यादा लाभान्वित होंगे। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगेगा तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक फैलाएं, पहुंचाएं, ताकि ऐसे बच्चे जो इसका फ़ी नहीं पे कर सकते, अलग-अलग कोचिंग में जाके, अलग-अलग शहरों में जाके, अलग-अलग स्थानों पे जाके जो खर्च उसका वहन नहीं कर सकते, ऐसे वो सारे बच्चे इससे लाभान्वित हों। हम ये मानकर चलते हैं कि आप में से जो भी मेरा वीडियो देख रहा होगा उन सब का English यदि ठीक हो या ऐसे कुछ बच्चे जिनकी English वीक हो, इन सबों को साथ लेकर चलने का हम यहाँ पे प्रयास कर रहे हैं। ठीक है, एकदम जीरो लेवल से, एकदम बेसिक लेवल से हम आपको पढ़ाएंगे और पूरे एडवांस लेवल तक लेकर चलेंगे। हम सब लोग इस वीडियो सीरीज़ के माध्यम से, ये जो ऑब्जेक्टिव पैटर्न का एग्जाम होता है, इसके वीडियो सीरीज़ के माध्यम से हम सभी लोग यहाँ पे आप सबों को, आप सबों का जो क्वेश्चन में अप्रोच करने का तरीका है, आपका जो स्पीड है, जो एक्यूरेसी है, उसको बूस्टअप करने का हम सब लोग प्रयास कर रहे हैं। इसी कड़ी में English सब्जेक्ट को लेकर मैं अजीत कुमार आज आपकी मदद करने आया हूं।
और अब हम यहाँ से आपका English कंटिन्यू करेंगे, ठीक है। चलिए अब यहाँ से हम लोग पढ़ना शुरू करते हैं। English में सबसे पहले हम आपके शुरुआत करते हैं एकदम बेसिक, एकदम आसान से टॉपिक noun से, जिसको आप में से ऐसे सभी बच्चे जो हिंदी मीडियम से बिलोंग करने वाले हैं, जो ग्रामीण क्षेत्रों से बिलोंग करने वाले हैं, उन सभी बच्चों को भी कम से कम noun अर्थात संज्ञा तो समझ में आता ही है। तो हम लोग अपने सीरीज का सबसे पहला शुरुआत यहीं से करते हैं। तो सबसे पहले हम आपको सिखाते चले कि noun है क्या। देखिए English मीडियम में इसी को हम लोगों को पढ़ने को मिलता था, noun is a naming word, सबसे छोटा वाला डेफिनेशन। अदरवाइज हिंदी मीडियम में पढ़े हो या English मीडियम में पढ़े हो, हम सबों को यही पढ़ना था, noun is the name of a person, place, animal, thing वगैरह वगैरह, ठीक है। तो ये सारे रट्टा मार डेफिनेशन थे, आप इन सारे रटने वाले डेफिनेशन से बाहर निकलिए, ठीक है। हम आपको लेकर चलते बिल्कुल प्रैक्टिकल वे में, बिल्कुल व्यवहारिक अप्रोच के साथ। देखिए ये जो noun है जो आपको सामने स्क्रीन पे यहाँ दिखाई दे रहा है, ये noun जो है एक लैटिन वर्ड था नोमेन। क्या था? नोमेन था। ये लैटिन वर्ड था नोमेन, इससे बना noun, नोमेन। इस नोमेन लैटिन वर्ड से डिराइव होके बना noun. अब इस noun का हिंदी मीनिंग होता है नाम। क्या मीनिंग होता है? नाम होता है। और इसी का English मीनिंग होता है नेम। अब ये दोनों ही बातें सेम है, ये भाषा अलग अलग है। अर्थात हम यहाँ से आपको ये समझाने का प्रयास कर रहे हैं कि दुनिया में किसी भी चीज़ का, चाहे वो व्यक्ति हो, वस्तु हो, पेड़ पौधा हो, कुछ भी हो, पत्थर हो, पानी हो, नदी हो, नाला हो, कुछ भी हो, यदि उस चीज़ का, यदि उस व्यक्ति का, यदि उस वस्तु का कुछ नाम है, अगर नाम है तो वही noun है, नाम है तो वही noun है। अर्थात नाम का मतलब noun, noun का मतलब नाम। आपको डेफिनेशन रटने से मुक्ति मिलती है, ठीक है। आशा करते हैं ये बातें, ये अप्रोच आपको ज़्यादा समझ में आ रही होगी, ठीक है। अब इसके बाद हम यदि आपसे पूछें कि noun के बारे में आपको क्या-क्या इन्फॉर्मेशन है, तो आप सभी बच्चे एक साथ एक स्वर से यही बोलते हुए नजर आते हैं। सर noun को हम लोग जानते हैं कि noun के फाइव टाइप्स होते हैं, proper noun, common noun, collective noun, material noun, abstract noun, ठीक है। ये बातें आप जानते हैं। इसमें भी हम सबों को ठीक तरीके से बचपन से नहीं सिखाया गया या हम सबों ने सीखने जानने का प्रयास नहीं किया। दोनों में से कहीं ना कहीं किसी न किसी एक साइड से गलती हुई है, ठीक है। चलिए इस गलती को भी हम लोग यहाँ पे इम्प्रूव करने का प्रयास करते हैं। किस तरीके से इम्प्रूव करेंगे? सबसे पहले हम ये जानें कि ये जो फाइव टाइप्स हम लोगों को पढ़ाए गए, पांच प्रकार जो हम लोगों को पढ़ाया गया, ये किस आधार पे था, ये हम में से बहुत कम लोगों को पता होता है। दोस्तों हम आपको बताते चलें कि ये जो noun है इसको अलग-अलग आधार पे अलग-अलग टाइप्स में बांटा गया। जैसे ये जो प्रॉपर noun से लेके एब्स्ट्रैक्ट noun तक हम लोग पढ़ते हैं, ये जाति के आधार पर noun को बांटा गया।
अर्थात जाति के आधार पे noun के पांच भेद होते हैं। गणना के आधार पे, काउंटिंग के बेसिस पे noun के दो टाइप होते हैं, काउंटेबल, अनकाउंटेबल, ये भी आप बचपन से जानते हैं। जेंडर के बेसिस पे चार प्रकार के होते हैं, masculine, feminine, common and neuter. ठीक है, तो इस तरीके से अलग अलग आधार पे noun को अलग अलग टाइप्स में बांटा गया, जिसकी चर्चा हम लोग आगे फिर कभी किसी क्लास में करेंगे। ठीक है, फिलहाल हम लोग यहाँ से उस अप्रोच को सीखने का, जानने का, समझने का, सिखाने का प्रयास करेंगे, जिसके माध्यम से आपके एग्जाम में पूछे जाने वाले क्वेश्चन बिल्कुल आसान तरीके से आपसे बनते रहें। ठीक है, थोड़ी बहुत अंडरस्टैंडिंग आपके समय के साथ धीरे धीरे पढ़ते पढ़ते इंप्रूव होगी और ज़्यादातर हम प्रयास करेंगे कि इस तरीके से हम आपको पढ़ाएं कि यदि आप में से किसी की अंडरस्टैंडिंग थोड़ी वीक हो, यदि सेंटेंस को पढ़ के आप समझने में थोड़ा सा कमज़ोर हो, ठीक तरीके से नहीं समझ पा रहे हो, फिर भी आपसे क्वेश्चन बिल्कुल आसान तरीके से बनते चले। तो आइए इस कड़ी में हम लोग इसी कड़ी को आगे बढ़ाते हैं। आगे बढ़ाने के पहले काउंटेबल अनकाउंटेबल पे एक ब्रीफ चर्चा हम करते चले। देखिए, proper noun, common noun, collective noun, proper noun, common noun, collective noun, इन तीनों को रखा जाता है काउंटेबल noun में, और मटेरियल noun और एब्स्ट्रैक्ट noun को रखा जाता है अनकाउंटेबल में। मटेरियल और एब्स्ट्रैक्ट को रखा जाता है अनकाउंटेबल noun में। क्लियर है? आशा करते हैं ये बातें आपको समझ में आ रही होगी। अनकाउंटेबल के बारे में एक और बात हम आपको बताते चले, अनकाउंटेबल noun जो भी होते हैं सारे के सारे अनकाउंटेबल noun होते हैं। सिंगुलर कैसे होते हैं? सिंगुलर होते हैं और सिंगुलर वर्ब लेते हैं। बात समझ में आ गई। जबकि काउंटेबल noun सिंगुलर भी होता है, प्लूरल भी होता है। काउंटेबल noun सिंगुलर भी होता है, प्लूरल भी होता है, जैसा रहेगा वैसा वर्ब लेता है। लेकिन अनकाउंटेबल noun हमेशा और हमेशा रहेगा सिंगुलर, वर्ब लेगा सिंगुलर। अनकाउंटेबल noun हमेशा और हमेशा होता है नॉन लिविंग। ठीक है, ये बातें आपको थोड़ी बहुत आशा करते हैं समझ में आ रही होगी। चलिए इस सीरीज को हम लोग थोड़ा सा और आगे बढ़ाते हैं और अब हम आपको प्रीफिक्स और सफिक्स के माध्यम से noun को पहचानना सिखाते हैं। प्रीफिक्स और सफिक्स के माध्यम से noun को पहचानना सिखाते हैं। अर्थात अब हम लोग ये सीखेंगे कि प्रीफिक्स क्या होता है, सफिक्स क्या होता है। देखिए प्रीफिक्स क्या होता है, ऐसा कोई भी अक्षरों का ऐसा समूह, लेटर्स का ऐसा कोई भी समूह, ग्रुप जो किसी वर्ड के आरंभ में लगता है। जैसे एबल के पहले हम लगा दे यू एन अन तो क्या बन जाएगा, अनेबल। लगा दे डिस तो डिसेबल। बात समझ में आ रही है। पोजीशन के पहले लगा दे प्री तो बन जाएगा प्रीपोजिशन। ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो ऐसा कोई भी ग्रुप ऑफ लेटर्स जो किसी भी वर्ड के, जैसे ये वर्ड है, इस वर्ड के बिगिनिंग में यहाँ पे अटैच हो जाए, इधर से आके ऐसे चिपक जाए, फिक्स हो जाए, ऐड हो जाए, लग जाए, तो इसी को हम लोग कहते हैं प्रीफिक्स। यहाँ लगे इसको बोलेंगे प्रीफिक्स। लेकिन अगर ये वर्ड है और इसके राइट साइड में इधर अगर कोई भी ग्रुप ऑफ लेटर्स आके अटैच हो, ऐसे चिपक जाए, लग जाए, जुड़ जाए, तो इसी को हम लोग कहते हैं सफिक्स। बात समझ में आई? चलिए अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं। इस प्रीफिक्स और सफिक्स की चर्चा हम क्यों कर रहे हैं सर? हम इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इसके माध्यम से हम noun को पहचानना सीखेंगे। क्यों पहचानना सीखेंगे भाई? हमारे सामने ये भी क्वेश्चन मार्क है। हम एक वर्ड लेते हैं, हम एक वर्ड लेते हैं आपके सामने, जैसे ये आपने अमीटी एक वर्ड सुना होगा, छोड़ दीजिए, एनमिटी आपने बचपन से पढ़ा है, इसमें तो कोई डाउट नहीं है। अब हम यदि आपसे पूछे कि बताइए इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है, ये noun है, प्रोनाउन है, प्रेपोजिशन है, कंजक्शन है, एडजेक्टिव है, एडवर्ब है, ये क्या है? तो आप में से बहुत सारे बच्चों को यहाँ पे कंफ्यूजन होगा। आप में से कुछ बच्चे जो इसको जानते होंगे पहले से वो आंसर कर सकते हैं। अब ये देखिए आपके सामने एक वर्ड है रैथ, ये आपके ऑलमोस्ट हर एग्जाम में आया है, चाहे आपका PSC का एग्जाम हो, चाहे आपका स्टेट लेवल एग्जाम हो, या आपका बैंक हो, या आपका ssc हो, ऑलमोस्ट हर एग्जाम में ये वर्ड पूछा जा चुका है। अब हम यदि आपसे पूछें बताइए इसका पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या है, ये noun है, प्रोनाउन है, प्रीपोजिशन है, एडजेक्टिव है, एडवर्ब है, क्या है ये? तो अब आप में से बहुत सारे बच्चे यहाँ पे कंफ्यूज हो जाते हैं। और ये कॉन्सेप्ट ऐसा है जिसको जान करके हम में से बहुत सारे लोग, हम में से बहुत सारे लोग, हम में से बहुत सारे लोग, बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन आपके सेंटेंस इंप्रूवमेंट में पूछे जाते हैं, आपके कॉमन एरर में पूछे जाते हैं, आपके फिल इन द ब्लैंक्स में पूछे जाते हैं, उन सभी क्वेश्चंस को क्लोज टेस्ट में पूछे जाते हैं। ऐसे उन सभी क्वेश्चंस को आप इस कॉन्सेप्ट को जान करके बना सकते हैं बिल्कुल आसान तरीके से। इसलिए हम लोगों ने प्रीफिक्स और सफिक्स की चर्चा की। तो अब आइए इसको हम लोग यहाँ पे कंटिन्यू करते हैं और हम लोग यहाँ पे जानने समझने का प्रयास करते हैं कि ये प्रीफिक्स और सफिक्स का कॉन्सेप्ट क्या है, किस तरीके से इसका यूज हम लोग करेंगे noun को जानने में, पहचानने में, सीखने में, समझने में, और इससे जुड़े हुए क्वेश्चन को भी हम लोग साथ साथ लगाते चलेंगे। तो सबसे पहले आइए हम लोग यहाँ पे देखते हैं, हम लोग यहाँ पे सीखते हैं कि किस तरीके से इसका यूज होता है, किस तरीके से इसका प्रयोग करके हम लोग इसको पहचानना सीखेंगे और फिर इस पर, इस पैटर्न पे बेस्ड, इस कॉन्सेप्ट पर बेस्ड कुछ क्वेश्चन को हम लोग साथ साथ लगाने का प्रयास करेंगे। ठीक है, तो आइए फटाफट हम लोग यहाँ पे शुरुआत करते हैं बिना किसी विलंब के। हम लोग क्लास को आगे की ओर बढ़ाते हैं। चलिए सबसे पहले हम लोग यहाँ पे सीखते चले। ये देखिए मेंट, यदि किसी भी वर्ड के एंडिंग में आखिर में ये लगा हो, मेंट लगा हो, नेस लगा हो, सीई लगा हो, टीवाई लगा हो, आईओएन लगा हो, डॉम लगा हो, हुड लगा हो, एज लगा हो, ऐसे कुछ वर्ड लगे हुए हो, इनमें से कोई भी वर्ड, इनमें से कोई भी ये जो सफिक्स है, इनमें से कोई भी सफिक्स यदि किसी भी वर्ड के आखिर में एंड में आपको दिखाई दे तो वो वर्ड क्या होगा, वो वर्ड होगा noun. आइए सबों का कुछ एग्जाम्पल होना चाहिए, यूं ही बातें समझ में आती नहीं है। तो चलिए इन सबों का कुछ एग्जाम्पल हम लोग लेते हैं। जैसे मेंट का लेते हैं, डेवलपमेंट, डेवलपमेंट, इंप्रूवमेंट, ठीक है। चलिए नेस का लेते हैं, काइंडनेस, काइंडनेस, वीकनेस, नेक्स्ट के बाद सी का लेते हैं, सी का क्या होगा? एडवाइस, और क्या होगा? राइस, ऐसे बहुत सारे वर्ड। टी का एग्जाम्पल लेते हैं, टी का क्या होगा? एनमिटी, अमिटी, अमिटी यूनिवर्सिटी आपने सुना भी होगा, जो एमबीए कराने के लिए इंडिया में फेमस है। आईओएन का एग्जाम्पल लेते हैं, इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन, विजन, नेशन वगैरह वगैरह, ठीक है। आईओएन से आगे बढ़ते हैं, इसके आगे चलते हैं डॉम। डॉम का एग्जाम्पल लेते हैं, जैसे फ्रीडम, विजडम, ठीक है। डॉम के बाद हुड पे चलते हैं, childhood, nationhood, manhood, boyhood. Age पे चलते हैं, डैमेज, एज का एग्जाम्पल लेते हैं, डैमेज, लीकेज, ठीक है। तो ये कुछ ऐसे एग्जाम्पल हैं जिसमें हम सब लोग देख पा रहे हैं कि ये जितने भी हमने आपको यहाँ पे सफिक्स दिखाए हैं, सफिक्स हमने जितने भी आपको बताए हैं, उन सबों का एग्जाम्पल यहाँ पे था। यहाँ से हम सबों को ये सीखने को मिलता है कि ऐसे कोई भी वर्ड जिसके लास्ट में इनमें से कोई भी गिवन सफिक्स लगा हुआ हो तो वो वर्ड क्या होगा, वो वर्ड कहलाएगा noun. ठीक है, बात समझ में आई। वो वर्ड क्या कहलाएगा, noun कहलाएगा। दूसरा इंपॉर्टेंट बात हम आपको यहाँ पे बताते चले कि इनमें से जितने भी आपको यहाँ सफिक्स दिखाई दे रहे हैं, ये यदि किसी भी वर्ड में दिखाई दें तो वो noun तो होंगे, बट मैक्सिमम केसेस में ये होते हैं अनकाउंटेबल noun. कौन से noun होते हैं? अनकाउंटेबल noun. मैक्सिमम केसेस में इनमें से ज़्यादातर वर्ड होता है क्या होता है भाई, तो ज़्यादातर वर्ड होता है एब्स्ट्रैक्ट noun. कौन सा होता है? Abstract noun. एब्स्ट्रैक्ट noun को किस में रखते हैं? अनकाउंटेबल में। अनकाउंटेबल कैसा होता है? सिंगुलर। वर्ब कैसा लेता है? सिंगुलर लेता है। बात समझ में आ गई। चलिए यहाँ से थोड़ा सा और आगे चलते हैं, हम लोग बोर्ड को क्लीन करते हैं, कुछ और नए कॉन्सेप्ट को हम लोग सीखने का, जानने का प्रयास करते हैं। दूसरा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है noun से जुड़ा हुआ, जो बिल्कुल नया है, जो हम में से बहुत से कम लोगों के पास होता है। हम में से बहुत सारे लोग इसको जानते भी हैं, बहुत सारे लोग नहीं भी जानते हैं। अब जो नहीं जानते उनके लिए ये बिल्कुल नया कॉन्सेप्ट होता है, बिल्कुल नया अप्रोच होता है। इसमें हम लोग क्या सीखते हैं, क्या जानते हैं। जैसे अभी अभी हम लोगों ने पढ़ा कि सफिक्स का यूज करके हम पहचान सकते हैं कि दिया गया वर्ड noun है या नहीं है, ठीक है। इसी तरीके से कुछ और भी कॉन्सेप्ट है जिसके माध्यम से हम वर्ड को पहचान सकते हैं कि वो noun है या नहीं है। हम वर्ड को पहचान सकते हैं कि वो noun है या नहीं है। बात समझ में आ रही है। चलिए अब ये कौन सा कॉन्सेप्ट है भाई, तो इसको हम लोग कहते हैं पोजीशन ऑफ noun. क्या कहते हैं? Position of noun, place of noun, work of noun, function of noun, अलग अलग नाम से इसको हम लोग पढ़ते हैं।
अब ये ऐसा कॉन्सेप्ट है जिसको हम लोग बचपन से यूज तो करते आ रहे हैं, लेकिन इसके फीचर्स को हम लोग जानते नहीं हैं, इसको हम लोग दूसरे तरीके से सोचते नहीं हैं, जानते नहीं हैं, समझते नहीं हैं। और यही दूसरा तरीका अभी हम आपको यहाँ पे सिखाने जा रहे हैं। और फिर इन्हीं दोनों का यूज़ करके आज के इसी क्लास में हम लोग ढेर सारे क्वेश्चन का प्रैक्टिस करेंगे, अलग-अलग एग्जाम में पूछे गए क्वेश्चन का हम लोग प्रैक्टिस करेंगे और आप देखेंगे कि किस तरीके से आपका क्वेश्चन बिल्कुल आसान तरीके से, बिल्कुल आसानी से फटाफट बनता चलेगा। ठीक है, भले ही कुछ क्वेश्चन के मीनिंग आपको समझ में आए या नहीं आए, कुछ क्वेश्चन आपको दिखने में बड़ा सा लग सकता है, डरावना लग सकता है, लेकिन सब बिल्कुल आसान तरीके से बनेगा इस दूसरे वाले कॉन्सेप्ट को सीखने के बाद। तो कॉन्सेप्ट नंबर वन जो हम लोगों ने सफिक्स का सीखा वो, और जो अभी सीखने जा रहे हैं, दोनों का यूज करके हम लोग ऐसे सारे क्वेश्चन को आज ही की क्लास में बनाने का प्रयास करेंगे। तो आइए फटाफट हम लोग इसको सीखना समझना शुरू करते हैं। देखिए, जब पहली बार हम लोगों ने English को पढ़ना शुरू किया था तो हम लोगों को बचपन में पढ़ाया गया था कि जो सेंटेंस होता है, जिसको हम लोग हिंदी में वाक्य कहते हैं, उसमें हम लोगों को क्या-क्या देखने को मिलता है। तो कोई भी सेंटेंस हो, दरअसल उसमें हमें दो तीन चीज़ें देखने को मिलती है। उसका स्ट्रक्चर हम सबने बचपन से पढ़ा है। सेंटेंस का स्ट्रक्चर क्या होता है? तो सेंटेंस का स्ट्रक्चर होता है subject plus verb plus object. क्या होता है? Subject plus verb plus object. अब यही से हम आपको पढ़ाना शुरू करते हैं। ठीक है, देखिए ये जो इसका फॉर्मेट है subject plus verb plus object. ठीक है, तो वर्ब को तो हम लोग पहचान लेते हैं, वर्ब में जनरली ईडी लगा होता है या एस ई एस लगा होता है। ठीक है, या उसका मीनिंग भी हम लोग दरअसल जानते हैं, उसका first form, second form, third form ये भी हम सबों ने पढ़ा है, तो उसको हम लोग वर्ब को पहचान लेते हैं। अब कॉन्सेप्ट हमारा यहीं से शुरू होता है। सबसे पहला कॉन्सेप्ट, आप सभी बच्चों से आग्रह है, निवेदन है, रिक्वेस्ट है, सजेशन है कि आप सभी लोग अपना एक कॉपी खोल लें, एक नोटबुक बनाएं English का, और उसमें इन सभी पॉइंट्स को आप लिखते चले, मेंशन करते चले। ठीक है, ताकि बार-बार आपको उस कॉपी के माध्यम से रिवीजन करने में आसानी हो। और फिर भी यदि कहीं कुछ छूट जाए तो ये वीडियो तो आपके पास है ही, वीडियो को बार-बार देखिए, बार-बार देखिए, बार-बार इसको रिपीट कीजिए, तब तक इसको रिपीट कीजिए जब तक ये सारे के सारे कॉन्सेप्ट आपके ब्रेन में फिट नहीं हो जाते। ठीक है, आइए फटाफट हम लोग इसको सीखना शुरू करें। तो इसको आप यदि लिख रहे होंगे तो इसको हेडिंग डालिएगा, work of noun, position of noun, place of noun. ठीक है, पहला, ये किसी भी सेंटेंस का सब्जेक्ट हो सकता है। क्या हो सकता है? ये किसी भी सेंटेंस का सब्जेक्ट हो सकता है। दूसरा कॉन्सेप्ट है, ये किसी भी सेंटेंस का ऑब्जेक्ट हो सकता है। क्या हो सकता है? ये किसी भी सेंटेंस का ऑब्जेक्ट हो सकता है। ठीक है, तीसरी बात हम लोग सीखे, तीसरा रूल क्या है, आर्टिकल के बाद noun आता है। किसके बाद? आर्टिकल के बाद noun आता है। किसके बाद? आर्टिकल के बाद noun आता है। ठीक है, चौथा कॉन्सेप्ट क्या है भाई? चौथा कॉन्सेप्ट है कोई भी प्रेपोजिशन हो, क्या हो? कोई भी प्रेपोजिशन हो, इस प्रेपोजिशन के पहले यहाँ पे noun आ सकता है और इस प्रेपोजिशन के बाद यहाँ पे noun आ सकता है। अर्थात किसी भी प्रेपोजिशन के पहले और प्रेपोजिशन के बाद में इन दोनों जगहों पे noun आ सकता है। किसी भी प्रेपोजिशन के पहले और प्रेपोजिशन के बाद में इन दोनों प्लेसेस पे noun आ सकता है, आता है। ठीक है, अगला कॉन्सेप्ट हम लोग पढ़ते हैं। अगला कॉन्सेप्ट है एडजेक्टिव के बाद, किसके बाद? एडजेक्टिव के बाद noun आता है। एडजेक्टिव के बाद क्या आता है? एडजेक्टिव के बाद noun आता है। अगला कॉन्सेप्ट सीखे, इन सबों का एग्जाम्पल भी हम आपको देंगे और उसके बाद इन सबों से पूछे जाने वाले क्वेश्चन को भी हम लोग बनाते चलेंगे। ठीक है, तो अब आते हैं कॉन्सेप्ट नंबर सिक्स पे। अगला कॉन्सेप्ट क्या है, ये देखिए, ये एपोस्ट्रोफी एस है, जिसको आप सभी बच्चे बचपन से जानते हैं, चाहे आप हिंदी मीडियम के हो या English मीडियम के हो। ठीक है, अब देखिए ये जो एपोस्ट्रोफी एस है, एपोस्ट्रोफी एस के पहले यहाँ पे noun आता है, एपोस्ट्रोफी एस के बाद यहाँ पे noun आता है। ठीक है, एपोस्ट्रोफी एस के ठीक पहले भी noun आता है, एपोस्ट्रोफी एस के ठीक बाद भी noun ही आता है। ठीक है, अगला कॉन्सेप्ट क्या है भाई, ये जो नो है, नो के बाद भी noun आता है। क्या आता है? नो के बाद भी noun आता है। क्यों? क्योंकि ये नो क्या है? एडजेक्टिव है। ठीक है, तो नो के बाद भी यहाँ पे क्या आता है? noun आता है। अब बारी है कि इन सबों का हमें एग्जाम्पल चाहिए, इन सबों का हमें क्या चाहिए? एग्जाम्पल चाहिए, विथ प्रूफ चाहिए, और तब उसके बाद इन सभी को सीखने के बाद हम लोग फटाफट क्वेश्चन लगाते हुए आगे की ओर बढ़ेंगे। तो आइए बोर्ड को क्लीन करते चलें और अब हम आपसे इन सबों का कुछ एग्जाम्पल दे के आपको समझाने का प्रयास करते चलें। जैसे एक एग्जाम्पल हम लोग बचपन से पढ़ते रहे इस तरीके का example, Radha helps, Radha helps Mohan. Radha किसकी मदद करती है भाई? मोहन की मदद करती है। अभी ये हेल्प क्या है? तो हेल्प है हमारा वर्ब। इसमें किसी को कोई डाउट है क्या? इसमें किसी को कोई डाउट है क्या? आशा करते हैं यहाँ पे किसी को कोई डाउट नहीं होगा। अब ये राधा noun है, इसमें किसी को कोई डाउट है क्या? नहीं, बिल्कुल नहीं, होना भी नहीं चाहिए। राधा किसी का नाम है, किसी लड़की का नाम है, नाम है तो क्या हो गया? noun हो गया। मोहन किसी लड़के का नाम है, नाम है तो क्या हो गया? noun हो गया। क्योंकि आज ही के क्लास में हमने आपको बताया नाम का मतलब noun, noun का मतलब नाम। डाउट क्लियर है? चलिए अब देखिए ये क्या है, तो ये सब्जेक्ट है। क्या है ये? सब्जेक्ट है। क्यों सब्जेक्ट है भाई? क्योंकि वर्ब के पहले क्या आता है? सब्जेक्ट आता है सामान्य तौर पे। ठीक है, सब्जेक्ट सेंटेंस के जनरली सेंटेंस सब्जेक्ट के बिगिनिंग में आता है जनरली, सामान्य तौर पे।
इसका कोई हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। आगे के क्लासेस में हम लोग इसको पढ़ेंगे कि सब्जेक्ट किसी भी सेंटेंस का जो सब्जेक्ट होता है वो सेंटेंस के बिगिनिंग में आ सकता है, सेंटेंस के मिडिल में आ सकता है, सेंटेंस के लास्ट में भी जा सकता है। बात समझ में आ रही है? उन सबों पे बेस्ड हम लोग क्वेश्चन भी बनाएंगे। तो ये धीरे धीरे हम लोग आगे की ओर बढ़ेंगे। सभी चीज़ों को एक साथ सीख पाना संभव नहीं है किसी भी सब्जेक्ट में, किसी भी व्यक्ति के लिए, और सिखा पाना भी संभव नहीं है किसी भी टीचर के लिए भी। इसलिए बारी बारी से हम लोग सभी को पढ़ेंगे। अब ये वर्ब के बाद आ रहा है, वर्ब के बाद क्या आता है? ऑब्जेक्ट आता है। तो ये क्या है? ये हमारा ऑब्जेक्ट है। तो यहाँ पे हम लोग ये देख पा रहे हैं कि किसी भी सेंटेंस का सब्जेक्ट noun हो सकता है, किसी भी सेंटेंस का ऑब्जेक्ट noun हो सकता है। और इस बात को आप सभी बच्चे नोट कर लीजिए, लिख लीजिए, समझ लीजिए, दिमाग में बैठा लीजिए। किसी भी सेंटेंस का सब्जेक्ट और ऑब्जेक्ट ये दोनों ही हमेशा और हमेशा noun ही होता है। noun के बदले में चूंकि प्रोनाउन का प्रयोग किया जाता है, ठीक है, noun के बदले में किसका प्रयोग किया जाता है? प्रोनाउन का प्रयोग किया जाता है, इसलिए noun के स्थान पे प्रोनाउन आ सकता है। कुल मिला के अब तक का कंक्लूजन ये है कि किसी भी वाक्य का सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट सिर्फ और सिर्फ दो ही चीज हो सकता है, या तो noun या तो प्रोनाउन, या तो noun या तो प्रोनाउन। अब आप में से कुछ बच्चों के मन में डाउट हो रहा होगा, सर हमने बचपन में पढ़ा था walking is a good exercise. देखिए ऐसा वाला एक एग्जाम्पल आप में से बहुत सारे लोग को याद होगा, walking is a good exercise. ठीक है, आप में से बहुत सारे बच्चों ने इसको पढ़ा होगा, जानते होंगे, और आप में से बहुत सारे बच्चों के मन में यहाँ पे कंफ्यूजन क्रिएट हो रहा होगा। तो आइए हम आपके इस कंफ्यूजन को भी यहाँ पे दूर करते चले। ये देखिए, ये क्या है? सबसे पहले ये वर्ब है, ठीक है। ये क्या है? ये ऑब्जेक्ट है। ऑब्जेक्ट है तो ये क्या है? noun है। इसकी चर्चा भी हम लोग कर लेंगे। ये देखिए, ये क्या है? आर्टिकल है, इसमें कोई डाउट नहीं है। आर्टिकल तीन ही होता है, ए, एन और द, ए, एन और द। ये आर्टिकल सिर्फ तीन ही होते हैं, चौथा कोई आर्टिकल आज तक जन्म नहीं लिया और आगे भी नहीं लेगा। ठीक है, बात समझ में आ रही है। आगे बढ़ते हैं यहां से हम लोग। अब ये देखिए, ये वॉकिंग क्या है? चूंकि ये हमारा सब्जेक्ट है, क्या ये सब्जेक्ट है, ये वर्ब हो गया, ये ऑब्जेक्ट हो गया, ये क्या बचा? तो ये बचा हमारा सब्जेक्ट। सब्जेक्ट कैसे है भाई? क्योंकि वाक्य में जो काम का करने वाला होता है वो भी सब्जेक्ट होता है, वाक्य में जिसकी चर्चा की जाती है उसको भी हम लोग सब्जेक्ट कहते हैं। अब आप में से कुछ बच्चों को ये कॉन्सेप्ट ठीक तरीके से समझ में नहीं आती, डाइजेस्ट नहीं होती। हम आपको समझाते चले। आपने गाना सुना होगा, तेरी आंखें भूल भुलैया, सुने होंगे, तेरी आंखें भूल भुलैया, बातें सब भूल भुलैया, सुना होगा आपने। अब जरा ध्यान दीजिए, इस वाक्य में कोई काम हो रहा है क्या? जैसे हम लोगों ने बचपन से जो पढ़ा, या यहाँ आपको जो एग्जाम्पल दिखाई दे रहा है कि राधा मोहन का हेल्प करती है, तो ठीक है, यहाँ पे राधा जो है काम कर रही है, इसलिए ये सब्जेक्ट है। लेकिन इस गाने में तेरी आंखें भूल भुलैया, बातें सब भूल भुलैया, इसमें कोई काम हो रहा है क्या?
बिल्कुल नहीं। इस सेंटेंस में कहीं कोई काम नहीं हो रहा है। अब काम नहीं हो रहा है तो क्या इस सेंटेंस में कोई सब्जेक्ट नहीं है? बिल्कुल है। अब इस सेंटेंस में आप चेक कीजिए कि यदि काम का करने वाला एब्सेंट है, यदि सेंटेंस में काम का करने वाला एब्सेंट है तो वाक्य में चर्चा किसकी हो रही है? तेरी आंखें। भूल भुलैया कौन है भाई? तेरी आंखें। अर्थात चर्चा किसकी हुई? तेरी आंख। ठीक है, तो ये आंख क्या हो गया? ये हो गया हमारा सब्जेक्ट। बातें सब भूल भुलैया, क्या है भूल भुलैया भाई? बातें। तो चर्चा किसकी हो रही है? बातों की। तो बातें क्या हो गई? ये हो गया हमारा सब्जेक्ट। बात समझ में आया? तो आंखें या आंखें के स्थान पे वहां पे जो भी वर्ड आप लिखेंगे वो सब का सब क्या होगा? वो सब का सब कहलाएगा सब्जेक्ट, सब का सब क्या होगा? noun होगा। इन द सेम वे इस सेंटेंस में इसी प्रकार से इस वाक्य में आप देखिए यहाँ पे चर्चा किसकी हो रही है? क्या एक अच्छा व्यायाम है, तो चर्चा किसका हो रहा है? वॉकिंग का। तो वॉकिंग क्या हो गया हमारा? सब्जेक्ट हो गया। अब सब्जेक्ट हो गया तो वॉक का मतलब हम सबों ने बचपन से पढ़ा है टहलना। वॉक का मीनिंग हम सबों ने बचपन से क्या पढ़ा है? टहलना, चलना। ठीक है, अब देखिए टहलना एक अच्छा व्यायाम है। टहलना क्या था? वर्ब था। ये देखिए वर्ब का आईएनजी फॉर्म है, ठीक है, फोर्थ फॉर्म है। अब ये आईएनजी फॉर्म हो या कुछ भी हो, चूंकि चर्चा इसकी हो रही है, अर्थात ये काम कर रहा है सब्जेक्ट का और सब्जेक्ट का काम कर रहा है, तो इसी को हम लोग क्या कहेंगे? इसी को हम लोग कहते हैं noun. ठीक है, ये किसका काम कर रहा है? ये काम कर रहा है noun का। बात समझ में आ रही है? तो आशा करते हैं कि जो आपका डाउट था ये दूर हो गया होगा। अब आप में से कुछ बच्चों के मन में ये भी डाउट आ रहा होगा, सर इसको वॉकिंग की जगह टू वॉक भी तो लिख सकते हैं, इस तरीके से भी तो लिख सकते हैं, to walk is a good exercise. तो यदि आप इस तरीके से भी लिखते हैं तो भी इसकी चर्चा हो रही है, ये काम कर रहा है सब्जेक्ट का, फिर इसी को हम लोग क्या कहते हैं? इन्फिनेटिव कहते हैं। ये काम किसका कर रहा है? टू वॉक किसका काम कर रहा है? तो ये काम करेगा noun का। डाउट क्लियर है? आगे बढ़े, चलिए आगे बढ़ते हैं यहाँ से अब हम लोग। तो अब यहाँ से कुछ और नई चीज़ों की तरफ हम लोग आगे बढ़ते हैं। देखिए अगला कॉन्सेप्ट हम लोग क्या सीखेंगे, तो अभी अभी हम लोगों ने सीखा कि किसी भी सेंटेंस का सब्जेक्ट या ऑब्जेक्ट सिर्फ और सिर्फ दो ही चीज़ हो सकता है, या तो noun या तो प्रोनाउन, तीसरा कुछ होता ही नहीं है। आगे बढ़ते हैं, अगला कॉन्सेप्ट था ये आर्टिकल। अब ये देखिए जो आर्टिकल है, आर्टिकल के तुरंत बाद यहाँ पे noun आ सकता है, या आर्टिकल हो, आर्टिकल के बाद कोई एडजेक्टिव आएगा, क्या आएगा? एडजेक्टिव आएगा, एडजेक्टिव के बाद यहाँ noun आ सकता है, या आर्टिकल के बाद आप देखेंगे कि कई बार यहाँ पे एडजेक्टिव तो आएगा ही आएगा, एडवर्ब भी आता है, एडवर्ब होगा, इसके बाद एडजेक्टिव होगा, इसके बाद फिर यहाँ पे noun होगा। या एक और फॉर्मेट आपको देखने को मिल सकता है कि आर्टिकल हो, आर्टिकल के बाद एक एडवर्ब हो, इस एडवर्ब के बाद दूसरा एडवर्ब हो, और उसके बाद एडजेक्टिव हो, और उसके बाद यहाँ पे noun आए। ठीक है, इन चारों में से कोई भी फॉर्मेट आपको दिखाई दे, आप जरा देखिए, जैसे आप भक्ति भजन में सुनते हैं, राम ना मिले हनुमान के बिना, हनुमान जी रहे ना श्री राम के बिना, अर्थात ये दोनों एक दूसरे के पर्यायवाची, दोनों हमेशा एक दूसरे के साथ रहेंगे। मतलब कहने का ये है कि उसका जो कंक्लूजन है, उस भक्ति भजन का जो कंक्लूजन है, राम जहाँ रहेंगे हनुमान बिना पूछे दौड़े भागे चले आएंगे। राइट, बात समझ में आ रही है?
ठीक है, देखिए चीज़ों को जैसे भी हो सके आसान तरीके से, बिल्कुल आसान बना के हम लोगों को अपना उद्देश्य पूरा करने से मतलब है। तरीके सकारात्मक होने चाहिए, नकारात्मक नहीं होने चाहिए। ठीक है, क्योंकि नकारात्मक अप्रोच जैसे ही आप एडॉप्ट करेंगे किसी भी प्रकार का हो, वो आपके लाइफ को नेगेटिव डायरेक्शन में लेके जाना शुरू करता है। तो बिल्कुल आसान तरीके से जो आप सुनते हैं, गाते हैं, गुनगुनाते हैं, उसी के माध्यम से बिल्कुल आसान तरीके से हम लोग यहाँ पे चीज़ों को सीखते हुए आगे की ओर बढ़ेंगे। यहाँ पे हम लोगों का कंक्लूजन ये है, हम लोगों को देखने को ये मिल रहा है कि यदि कहीं भी आर्टिकल हो, यदि कहीं भी आर्टिकल हो तो आर्टिकल के या तो तुरंत बाद noun आएगा या कुछ शब्दों के बाद noun आएगा, लेकिन आर्टिकल है तो noun को आना ही पड़ेगा। आर्टिकल है तो noun को आना ही पड़ेगा। ये ठीक वही बात है जैसे आपने गाना सुना था, आना ही पड़ा सजना जाली में दिल की लगी। ठीक है, तो आर्टिकल कहीं भी होगा, आर्टिकल के बाद noun को आना ही पड़ेगा। डाउट क्लियर है? अब सबका एक एक एग्जाम्पल ले लेते हैं। जैसे हम लोगों ने पढ़ा बचपन से ही इज़ अ बॉय, फिर हम लोगों ने पढ़ा he is a good boy, फिर हम लोगों ने पढ़ा he is a very good boy, very good boy, फिर हम लोगों ने पढ़ा he is a very very good boy, very very good boy. अब ये हम केवल ऐसा छोटा सा एग्जाम्पल दे रहे हैं क्योंकि आगे हम लोगों को बहुत सारी चीज़ें पढ़नी है। यहाँ तक का हम आशा करते हैं कि आप सबों का डाउट क्लियर हो चुका होगा। इसके आगे लेकर चलते हैं, कुछ और नई चीज़ों को सिखाने का प्रयास करते हैं। अगला कॉन्सेप्ट हमारा था कि किसी भी प्रेपोजिशन के बाद, किसी भी प्रेपोजिशन के बाद यहाँ पे noun आता है, प्रेपोजिशन के पहले यहाँ पे noun आता है। इसका एक एग्जाम्पल लेते हैं हम लोग, एक एग्जाम्पल लेते हैं, he knows, he knows the value of money, he knows the value of money. अब देखिए आप में से ऐसे कई बच्चे जो बिल्कुल ग्रामीण परिवेश से बिलोंग करते होंगे, जिनका हिंदी बहुत अच्छा होगा या नहीं होगा, लेकिन English बहुत ज़्यादा वीक होगा, ऐसे उन बच्चों को प्रेपोजिशन सुनते ही भय क्रिएट होता है। तो प्रेपोजिशन से आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये कोई रावण नहीं है। ठीक है, अब देखिए प्रेपोजिशन क्या होता है। तो सामान्य तौर पे हम सबों को अपने सेंटेंस में, क्वेश्चन में, पढ़ने लिखने में जो ज़्यादातर यूज होता हुआ दिखाई पड़ता है वो in, at, on, upon, by, before, before, after, यही सब चीज़ें हम लोगों को ज़्यादातर यूज होती हुई दिखाई पड़ती है। ये सब क्या है? तो ये सब के सब है प्रेपोजिशन। ठीक है, चलिए तो अब देखिए यहाँ पे हम लोगों को क्या देखने को मिल रहा है, यहाँ पे हमें ये ऑफ देखने को मिल रहा है। ऑफ क्या हो गया भाई? तो ऑफ हो गया हमारा प्रेपोजिशन। क्या हो गया? प्रेपोजिशन हो गया। ठीक है, अब देखिए प्रेपोजिशन का कॉन्सेप्ट क्या था कि प्रेपोजिशन के पहले आता है noun. ये देखिए क्या है noun. अब यहाँ पे आपके मन में डाउट हो सकता है, सर कैसे समझें कि वैल्यू noun है। देखिए दूसरे तरीके से समझ सकते हैं, ये आर्टिकल है, आर्टिकल के बाद क्या आ रहा है? वैल्यू आ रहा है। ये प्रेपोजिशन है, तो प्रेपोजिशन कह रहा है कि मेरे पहले आने वाला क्या होगा? noun होगा, अर्थात ये noun है। आर्टिकल कहता है कि आर्टिकल के बाद क्या आएगा? noun आएगा, तो ये क्या है? noun है। ठीक है, अब ये देखिए प्रेपोजिशन के बाद ये क्या रहा है, मनी, तो फिर ये मनी क्या हो गया, noun हो गया। अर्थात यहाँ से हम लोग ये सीख पा रहे हैं कि प्रेपोजिशन के पहले और प्रेपोजिशन के बाद दोनों जगहों पे आने वाला वर्ड क्या होता है, noun होता है। कई बार दोनों noun सेम हो सकता है, जैसे हम लोग यूज करते हैं day by day, day by day. अब यहाँ देखिए ये बाय क्या है, तो बाय है प्रीपोजिशन, डे क्या है, ये noun है, ये डे क्या है, noun है। यहाँ पे देखिए noun के सॉरी यहाँ पे देखिए प्रीपोजिशन के पहले भी डे है, प्रीपोजिशन के बाद भी डे है, अर्थात प्रीपोजिशन के पहले और बाद में दोनों जगहों पे आने वाला noun कैसा है, दोनों सेम है। तो ये सेम हो सकता है, डिफरेंट हो सकता है, ठीक है, लेकिन दोनों क्या रहेगा, दोनों का दोनों noun होगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं यहाँ से, अब चलते हैं हम लोग एडजेक्टिव के कॉन्सेप्ट की तरफ। एडजेक्टिव का कॉन्सेप्ट क्या है भाई, तो एडजेक्टिव का कॉन्सेप्ट हम सबों ने जो बचपन से पढ़ा है, ये क्या था भाई, गुड बॉय। रेशमिया का आपने गाना भी सुना होगा, गुड बॉय बैड बॉय, ठीक है। आगे आपने कई रिमिक्स भी सुने, गोरी है कलाइयाँ, शहर की लड़की वगैरह वगैरह, ठीक है। अब ये देखिए जो गुड बॉय है या बैड बॉय है, ठीक है, तो ये बॉय क्या है, बचपन से जाना पहचाना आपका प्यारा सा noun है। और ये गुड और ये बैड क्या है, ये भी आपका बचपन से जाना पहचाना प्यारा सा एडजेक्टिव है। तो यहाँ से हम सबों को सीखने को ये मिलता है कि कहीं भी अगर एडजेक्टिव होगा तो एडजेक्टिव के बाद क्या आएगा, noun आएगा, एडजेक्टिव के बाद क्या आएगा, noun आएगा, ठीक है। या दूसरे शब्दों में कहें noun के पहले क्या आएगा, एडजेक्टिव। मतलब यहाँ पे हम आपको हाथ के माध्यम से बताने का प्रयास करते हैं, ये यदि noun है तो ये क्या होगा, एडजेक्टिव होगा, ये यदि एडजेक्टिव है तो ये क्या होगा, noun होगा, ये noun तो ये एडजेक्टिव, ये एडजेक्टिव तो ये noun. Doubt clear? चलिए यहाँ से आगे चलते हैं, कुछ और नए कॉन्सेप्ट को सीखने का प्रयास करते हैं। अगला कॉन्सेप्ट देखिए क्या था हमारा, एपोस्ट्रोफी एस। एपोस्ट्रोफी एस के पहले यहाँ noun आता है, एपोस्ट्रोफी एस के बाद भी यहाँ पे noun आता है, ठीक है। जैसे बचपन से हम लोगों ने ऐसे कई एग्जाम्पल्स पढ़ते आए हैं, क्या पढ़े भाई, राम्स ब्रदर। अब यहाँ देखिए ये एपोस्ट्रोफी एस है, ये क्या है, एपोस्ट्रोफी एस है। एपोस्ट्रोफी एस के पहले नाम, राम क्या है भाई, noun है, इसमें कोई डाउट नहीं है। ये ब्रदर क्या है, ये भी noun है। ये अलग बात है कि राम प्रॉपर noun है, ब्रदर कॉमन noun है, ये प्रॉपर noun है और ये कॉमन noun है, बट है तो दोनों noun. क्लियर है, बात समझ में आ रही है। अर्थात एपोस्ट्रोफी एस के पहले भी noun लिखा जाता है, एपोस्ट्रोफी एस के बाद भी noun लिखा जाता है, ठीक है। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं कुछ और नए कॉन्सेप्ट की तरफ। अगला हमारा कॉन्सेप्ट क्या था भाई, तो अगला हमारा कॉन्सेप्ट था कि ये नो क्या होता है, तो ये नो होता है एडजेक्टिव। क्या होता है, एडजेक्टिव। इसके बाद क्या आता है भाई, तो noun आता है। जैसे आपने गाना सुना होगा, सांवरिया तेरे बिना जीना है क्या, तो आंसर मिलता है no way, no way, no way. अब ये देखिए ये नो क्या था, ये नो है एडजेक्टिव, क्या है, एडजेक्टिव है। ये वे क्या है, noun है। वे मतलब तरीका, ठीक है। या हम लोग यूज करते हैं नो वे, नो वे के बाद हम लोग एक और एग्जांपल लेते हैं नो मैन, ठीक है। यदि आप स्टॉक मार्केट से बिलोंग करते हैं, स्टॉक मार्केट के बारे में कुछ आपने कभी सुना होगा, तो स्टॉक मार्केट में एक टैगलाइन चलता है, बोलचाल में यूज किया जाता है, no position is also a position, no position No position is also also a position. अब आप यहाँ पे ध्यान दीजिए, ये देखिए नो क्या है, तो नो है हमारा एडजेक्टिव। इसके बाद ये पोजीशन क्या है, noun है। पोजीशन के लास्ट में देखिए क्या लगा हुआ है, आई ओ एन लगा हुआ है। पोजीशन के लास्ट में यहाँ पे ध्यान दीजिए क्या लगा हुआ है, आई ओ एन लगा हुआ। आई ओ एन यदि किसी वर्ड के लास्ट में लगा हो तो वो क्या होता है, वो होता है noun. तो ये क्या है, noun है। पोजीशन क्या हो गया, noun हो गया। बात समझ में आ रही है? पोजीशन क्या हो गया, noun हो गया। क्लियर बातें समझ में आई। तो ऐसे इन सभी कॉन्सेप्ट को हम लोगों ने आज के इस क्लास में सीखा, noun को पहचानना सीखा सफिक्स के माध्यम से, फिर noun को हम लोगों ने पहचानना सीखा प्लेस के माध्यम से, कहाँ कहाँ पे noun यूज किया जाता है। ठीक है, अब आइए फटाफट हम लोग यहाँ से आगे की ओर बढ़ते हैं और चलते हैं कुछ नए क्वेश्चन को हम लोग यहाँ पे बनाने का प्रयास करते हैं। शुरुआत करते हैं यहाँ से। सबसे पहले यहाँ देखिए हम सबों को एक क्वेश्चन यहाँ पे दिखाई दे रहा है, she is a beauty, she is a beauty. अब आ जाइए इस क्वेश्चन में हम लोग को सीखने का, जानने का, समझने का प्रयास करते हैं। यहाँ पे देखिए ये ए क्या है, आर्टिकल है। ए क्या है, आर्टिकल है। अब इस आर्टिकल के बाद क्या आता है भाई, तो आर्टिकल के बाद क्या आता है, noun आता है। पहला कॉन्सेप्ट पोजीशन के अकॉर्डिंग। दूसरा, इस वर्ड के लास्ट में क्या लगा हुआ है, तो वर्ड के लास्ट में लगा हुआ है, वर्ड के लास्ट में क्या लगा हुआ है, टी वाई लगा हुआ है। टी वाई लगा हुआ है तो आप याद कीजिए मेंटनेस, C E T Y I O N, dom, हो, टी एच और एज, इनमें से कोई भी किसी भी वर्ड के एंडिंग में यदि आपको दिखाई दे तो वो वर्ड क्या होगा, noun होगा। तो ये ब्यूटी क्या होगा हमारा, ये हो गया noun. अब ब्यूटी का मतलब क्या होता है, सुंदरता। तो सुंदरता कौन सा noun है, एब्स्ट्रैक्ट noun. एब्स्ट्रैक्ट noun को कहाँ रखते हैं, अनकाउंटेबल में रखते हैं। कहाँ रखते हैं, अनकाउंटेबल में। तो ये noun हमारा क्या हो गया, अनकाउंटेबल noun हो गया। अब आ जाइए सीखे क्वेश्चन। इस क्वेश्चन में देखिए इंस्ट्रक्शन में दिया हुआ है कि ये ब्यूटी जो है ये क्या है, काउंटेबल noun है क्या, नहीं है। अनकाउंटेबल है क्या, हाँ है, क्योंकि ये एब्स्ट्रैक्ट है और एब्स्ट्रैक्ट को रखा जाता है अनकाउंटेबल noun में। तो ये हमारा आंसर हो गया। ये प्रोनाउन है क्या, नहीं है। क्यों, क्योंकि आर्टिकल के बाद सिर्फ और सिर्फ कौन आ सकता है, noun आ सकता है, दूसरा कोई भी नहीं आ सकता है। आर्टिकल है तो noun को आना ही पड़ेगा। और यहाँ देखिए आर्टिकल के बाद सिर्फ और सिर्फ एक ही वर्ड लिखा हुआ है, तो बेशक वो क्या है, noun है। ठीक है, प्रोनाउन नहीं है, एडवर्ब नहीं है। ये क्वेश्चन देखिए कहाँ पूछा गया था, तो ये पूछा गया क्वेश्चन है आपके 2015 में, कौन से एग्जाम में, वेयर हाउसिंग तकनीकी सहायक में। ठीक है, तो ये आपके एग्जाम में पूछा गया क्वेश्चन था। इसको आपने देखा कि आज के क्लास में हम सबों ने जो सीखा है, कॉन्सेप्ट पढ़ा है, उसका यूज़ करके किस तरीके से बिल्कुल आसान तरीके से चुटकी बजा के एकदम मजा लेते हुए आप क्वेश्चन को बना सकते हैं। ठीक है, आइए चलते हैं यहाँ से आगे एक और नए क्वेश्चन की तरफ।
अगला क्वेश्चन देखिए आपके सामने यहाँ दिखाई दे रहा है। अब यहाँ पे थोड़ा सा और हम कुछ चीज़ें आपको बताते चलें। देखिए, यदि किसी सेंटेंस के, किसी वर्ड के, यदि किसी भी शब्द के लास्ट में आपको फुल दिखाई दे, क्या दिखाई दे? फुल दिखाई दे, अस दिखाई दे, ठीक है, इस दिखाई दे, इक दिखाई दे, ठीक है, ईबल दिखाई दे, तो ये सारे के सारे वर्ड क्या होते हैं? एडजेक्टिव होते हैं। क्या होते हैं? एडजेक्टिव होते हैं। अब यहाँ जरा आप ध्यान दीजिए, इस क्वेश्चन में यहाँ पे जो ब्यूटीफुल है, ब्यूटीफुल के लास्ट में क्या है? एफ यू एल लगा हुआ है। क्वेश्चन का इंस्ट्रक्शन क्या है? The noun form of beautiful is, मतलब हम लोगों को क्या करना है, इसको noun बना देना है। तो noun कैसे बनेगा भाई? इसमें जब इसको noun बनाना है तो इसमें हम लोग कुछ कमी नहीं करते हैं, इसमें से कुछ शब्दों को हटाते नहीं है, कुछ अक्षरों को हटाते नहीं, बल्कि इसमें कुछ ऐड करना होता है। तो कुछ ऐड करके इसको noun बनाना है। जरा आप याद कीजिए, हमने आपको noun पहचानने का जो तरीका बताया था सफिक्स वाला, उसमें क्या था? Ment, ness, C E T Y, I O N, dom, हो, टी एच और एज। क्लियर है? तो अब जरा आ जाइए यहाँ पे देखते चले। ये देखिए एफ यू एल लगा हुआ है, ये एडजेक्टिव है, noun है क्या? नहीं है। ये देखिए ट्यूड, ये भी नहीं है। अब ये देखिए ब्यूटी, ये ब्यूटी noun है तो सही टी वाई के कारण, लेकिन चूंकि यहाँ पे फुल लगा हुआ है तो इसमें कुछ और ऐड करना है, इसको हटाना नहीं है, तो ये हमारा आंसर कैंसिल हो गया। अब ये देखिए इसमें क्या लगा हुआ है? एन ई एस, तो एन ई एस लगा हुआ हो, मेंट हो, नेस हो, तो वो क्या होता है? noun होता है। तो हमारा करेक्ट आंसर क्या हो गया? ऑप्शन नंबर बी हो गया। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, यहाँ से चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। चलिए देखते हैं हमारा अगला क्वेश्चन क्या है। अगला क्वेश्चन है यहाँ पे there are 50 students in the class, the underline word 50 is. अब जरा ध्यान से देखिए, ये आर क्या है? वर्ब है, इसमें कोई डाउट, कोई डाउट नहीं है। ये वर्ब है तो वर्ब के बाद कोई ना कोई noun आएगा। ये क्या है? प्रेपोजिशन है, प्रेपोजिशन के पहले क्या आएगा? noun आएगा। तो स्टूडेंट क्या है? noun है। हालांकि आप सब लोग बचपन से जानते हैं स्टूडेंट noun है। ठीक है, बात समझ में आ रही है। यहां देखिए ये noun है तो noun के पहले क्या आता है भाई? एडजेक्टिव आता है। गोरी है कलाइयां, ठीक है, गोरी है कलाइयां, ठीक है, बात समझ में आ रही है। तो ये क्या है? noun है। noun के पहले क्या आता है? एडजेक्टिव। एडजेक्टिव के बाद क्या आता है? noun आता है। तो ये क्या हो गया? ये हो गया हमारा एडजेक्टिव। क्या हो गया? ये एडजेक्टिव हो गया। आइए ऑप्शन को देखें। Collective noun cancel, adverb cancel, adjective, हाँ ये है। पार्ट्स ऑफ द वर्ब, ये वर्ब का पार्ट है, अर्थात ये वर्ब है क्या? नहीं है, तो ये कैंसल।
अर्थात इस क्वेश्चन का आंसर हमारा क्या बना? ऑप्शन नंबर सी बना, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट अगले क्वेश्चन में चलते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए हमारा क्या है। अगला क्वेश्चन है find the grammatical error in the given sentence. इस सेंटेंस में देखिए ये आपके बैंक का क्वेश्चन है, इसके पहले आपके सीजी स्टेट बोर्ड में पूछे जाने वाले एग्जाम के क्वेश्चन थे। आगे और भी बहुत सारे क्वेश्चन हैं, सीजी बोर्ड के भी हैं और अपने बैंक के भी हैं। अलग अलग एग्जाम्स का क्वेश्चन हम लोग देखेंगे कि किस किस तरीके से हम लोगों ने आज के क्लास में जो सीखा है उसका यूज़ करके ऐसे क्वेश्चन को बनाएंगे। तो आइए यहाँ पे हम लोग देखें। अब ये क्वेश्चन आप में से ऐसे कुछ बच्चे जिनके English बहुत ज़्यादा वीक होगी, कमज़ोर होगी, उनको ये दिखने में डरावना लग सकता है, मुश्किल लग सकता है, सर इसमें हम क्या करें, इसमें तो हम कुछ कर ही नहीं सकते। आपको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। हमने जो पढ़ाया उसका यूज़ कीजिए, उसका क्या करना है, यूज़ करना है। तो आइए उसका यूज़ करते हैं और ज़िंदगी का मज़ा लेते हैं, क्वेश्चन को बनाते हैं और क्या करेंगे। अब चलिए यहाँ देखिए ये क्या है, आर्टिकल। आर्टिकल के बाद देखिए ये क्या है, एडजेक्टिव। एडजेक्टिव के बाद ये भी क्या है, क्राउड क्या है भाई, तो यहाँ होना चाहिए था noun. ये क्या है, प्रेपोजिशन है। प्रेपोजिशन के पहले क्या आएगा, noun. अब देखिए ये कहता है कि इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे आना चाहिए noun, आर्टिकल के बाद आना चाहिए noun. ह्यूज क्या है, एडजेक्टिव है, इसके बाद आना चाहिए यहाँ पे noun. तीन तीन कॉन्सेप्ट कह रहा है कि यहाँ पे चाहिए हमको noun. क्या चाहिए यहाँ पे, तो यहाँ पे हमें चाहिए था noun. क्या कह रहा है, इन तीनों का कहना है कि सर हमें यहाँ पे चाहिए था noun, और इसमें लगा हुआ ईडी, ईडी लगा हुआ है, तो ये क्या हो गया, ये हो गया वर्ब। क्या हो गया, वर्ब हो गया। ईडी लगा होगा तो या तो वो वर्ब है या तो वो एडजेक्टिव का रोल प्ले कर रहा है। एडजेक्टिव का रोल कब प्ले करेगा, जब वो किसी noun के पहले लिखा होगा। बात समझ में आ रही है। तो यहाँ पे हमें एडजेक्टिव की ज़रूरत है नहीं, हमें किसकी ज़रूरत है, noun की ज़रूरत है, वर्ब की भी ज़रूरत नहीं है। अब इस क्वेश्चन में क्या करेंगे, क्राउडेड में जो ईडी लगा हुआ है इसका ईडी हटा दें, यहाँ करेक्ट आंसर क्या बन जाएगा, क्राउड। अब ये क्राउड क्या हो जाएगा, भीड़। भीड़ का मतलब क्या हो गया, noun, कलेक्टिव noun. भीड़ का मतलब क्या हो गया, कलेक्टिव noun. ठीक है, बात समझ में आ रही है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। देखिए इस क्वेश्चन में और कुछ करने की हम लोगों को जरूरत ही नहीं थी। तो आपने देखा कितने मजे के साथ, कितना मजा ले करके हम लोग इस क्वेश्चन को बिल्कुल आसानी से, इस क्वेश्चन का हिंदी हमें समझ में नहीं आ रहा है, कुछ भी नहीं समझ में आ रहा है कि इसका मीनिंग क्या है, लेकिन फिर भी देखिए इस बैंक के क्वेश्चन को हम लोगों ने कितने आसान तरीके से बनाया। तो आइए इसी तरीके से और मजा लेते हुए आगे की ओर और कुछ नए क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। चलिए चलते हैं आगे। आइए अब इस अगले क्वेश्चन को हम लोग देखते चलें। यहाँ पे देखिए हमें क्या देखने को मिल रहा है, ये रहा एपोस्ट्रोफी एस। एपोस्ट्रोफी एस के पहले कंपनी क्या है, noun. कंपनी क्या है, noun. ये डिसीजन क्या है, noun है।
तो एपोस्ट्रोफी एस के पहले यहाँ पे noun, एपोस्ट्रोफी एस के बाद यहाँ पे noun, ठीक है। आगे बढ़ते हैं। ये टू क्या है? प्रेपोजिशन। प्रेपोजिशन के बाद ये देखिए बोनस आ गया, बोनस शेयर्स हो गया, ठीक है, noun हो गया। क्लियरली इंडिकेट्स, अब ये इंडिकेट क्या है? वर्ब है भाई। मैनेजमेंट कॉन्फिडेंट, अब ये देखिए मैनेजमेंट, मैनेजमेंट कॉन्फिडेंट, अब यहाँ पे कॉन्फिडेंट लिखा हुआ है और ये अबाउट क्या है? अबाउट होता है प्रेपोजिशन। अबाउट क्या होता है? अबाउट होता है प्रेपोजिशन। अब प्रीपोजिशन के पहले क्या चाहिए? noun आना चाहिए। प्रीपोजिशन के पहले क्या आना चाहिए? noun आना चाहिए। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है? कॉन्फिडेंट क्या होता है? कॉन्फिडेंट होता है एडजेक्टिव। कॉन्फिडेंट क्या होता है? एडजेक्टिव होता है। तो कॉन्फिडेंट की जगह यदि हम कॉन्फिडेंस लिख दें, कॉन्फिडेंट की जगह यदि हम कॉन्फिडेंस लिख दें, तो आप जरा यहाँ पे देखिए इसके लास्ट में सी ई लग जाएगा और इसके लास्ट में जैसे ही सी ई लग जाएगा ये क्या बन जाएगा? तो ये बन जाएगा बच्चों noun. क्या बन जाएगा? noun बन जाएगा। और यही तो चाहिए था। प्रीपोजिशन के पहले क्या आता है? तो प्रीपोजिशन के पहले आता है noun. डाउट क्लियर है? बातें समझ में आ रही है? तो आप देख पा रहे हैं कि इस क्वेश्चन का मीनिंग भी हमें समझ में नहीं आ रहा था, इस क्वेश्चन का मीनिंग भी हमें समझ में नहीं आ रहा था, लेकिन फिर भी हमने इस क्वेश्चन को बिना पढ़े, बिना जाने, बिना समझे बिल्कुल आसान तरीके से बना लिया। तो यूं ही मुस्कुराते रहिए और चलिए चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। तो हमारा अगला क्वेश्चन ये रहा फिर से आपके सामने आपके स्क्रीन पे। आइए इसको भी हम लोग देखते चलें। यहाँ देखिए इंडियंस विक्ट्री। अब देखिए इंडिया क्या है? देश का नाम है, नाम है तो क्या है? noun है। लेकिन इंडिया से बना इंडियन, जैसे नेपाल से बना नेपाली, श्रीलंका से बना श्रीलंकन, ठीक है, रसिया से बना रसियन वगैरह वगैरह, पाकिस्तान से पाकिस्तानी, बांग्लादेश से बांग्लादेशी, भूटान से भूटानी। बात समझ में आ रही है? क्लियर है? तो ये इंडिया क्या होता है? इंडिया होता है noun, इसमें तो कोई डाउट नहीं है। लेकिन यदि हम इसकी जगह लिखते हैं इंडियन, तो ये क्या होता है? इसको बोलते हैं हम लोग प्रॉपर एडजेक्टिव। क्या बोलते हैं? Proper adjective. Proper adjective क्या होता है भाई? ऐसा कोई भी noun जो किसी भी प्रॉपर noun से बना हो, ऐसा कोई भी वर्ड, ऐसा कोई भी एडजेक्टिव जो किसी भी प्रॉपर noun से बना हो। एक बार फिर से, ऐसा कोई भी एडजेक्टिव जो प्रॉपर noun से बना हो उसको हम लोग कहते हैं प्रॉपर एडजेक्टिव। क्या कहते हैं? Proper adjective. जैसे बिहार में रहने वाले व्यक्ति को या बिहार से बिलोंग करने वाले व्यक्ति को क्या कहते हैं? बिहारी। बंगाल में रहने वाले को बंगाली, भूटान में रहने वाले को भूटानी, पाकिस्तान वाले को पाकिस्तानी। ठीक है, बात समझ में आया। जैसे हम लोग भारत में रहते हैं तो हम लोग को क्या कहते हैं? भारतवंशी। अंग्रेजी में क्या कहते हैं? इंडियन कहते हैं। तो ये सारे के सारे क्या हो गए? ऑस्ट्रेलियन कहते हैं, श्रीलंकन कहते हैं। बात समझ में आ रही है?
ये सारे के सारे क्या हैं? तो ये सारे के सारे हैं प्रॉपर एडजेक्टिव। क्या कहते हैं इसको? इसी को कहते हैं प्रॉपर एडजेक्टिव। तो यहाँ पे क्या करना होगा, इंडियन की जगह हमें क्या लिखना होगा, हमें लिखना होगा इंडियाज, इंडियाज विक्ट्री। तो विक्ट्री है noun, ठीक है, एपोस्ट्रोफी एस के बाद आया, ये है noun, एपोस्ट्रोफी एस के पहले था एडजेक्टिव, उसको काट के बना लेंगे noun, ठीक है। बातें समझ में आ रही है, आशा करते हैं कि ये सारे कॉन्सेप्ट आपको बिल्कुल आसान तरीके से समझ में आ रहे होंगे। फिर भी यदि एक परसेंट भी डाउट हो तो आप अपने सारे डाउट हमसे पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में। कमेंट बॉक्स में आप अपने सारे डाउट हमसे पूछ सकते हैं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं यहाँ से अगले क्वेश्चन की तरफ। हमारा अगला क्वेश्चन फिर देखिए ये क्या है, ये इज, इसके बाद क्या चाहिए, वर्ब। तो ये देखिए वर्ब का थर्ड फॉर्म है, ये टू क्या है, प्रेपोजिशन, प्रेपोजिशन के बाद ये देखिए एक वर्ब के सपोर्ट में दूसरा वर्ब है, ये काम कर रहा है noun का infinitive. Us necessary amount required for, for क्या है, प्रेपोजिशन है, फॉर the. अब ये फॉर क्या है, प्रेपोजिशन है, बोर्ड को थोड़ा क्लियर कर लें। फॉर क्या है, प्रेपोजिशन है, ये क्या है, आर्टिकल है। प्रेपोजिशन के बाद क्या चाहिए, noun चाहिए। प्रेपोजिशन के बाद क्या चाहिए, noun चाहिए। आर्टिकल के बाद क्या चाहिए, noun चाहिए। इन दोनों के अकॉर्डिंग क्या चाहिए, इन दोनों के अकॉर्डिंग इनके बाद चाहिए noun. और यहाँ क्या लिखा है, डेवलपिंग, ये फिर देखिए ये फिर है प्रेपोजिशन। ऑफ क्या है, प्रेपोजिशन है, प्रेपोजिशन के पहले क्या चाहिए, noun. प्रेपोजिशन के बाद भी noun, प्रेपोजिशन के पहले भी noun, आर्टिकल के बाद भी noun. यहाँ तीन तीन कॉन्सेप्ट कह रहा है कि यहाँ पे हमें चाहिए noun, क्या चाहिए, हमें चाहिए noun. बात समझ में आई। और यहाँ पे क्या लिखा हुआ, आईएनजी लगा हुआ, आईएनजी लगा हुआ है, मतलब ये क्या है, वर्ब का आईएनजी फॉर्म है, ये वर्ब का फोर्थ फॉर्म है। अर्थात यहाँ क्या लिखा हुआ है, लिखा हुआ है वर्ब, क्या लिखा हुआ है, वर्ब। तो बेटा बना दो इसको noun, क्या बना दे, noun. अब इस डेवलपिंग की जगह यदि हम डेवलपमेंट लिख दें, क्या लिख दें, डेवलपमेंट, तो अपना काम बन जाएगा। क्या लिख दें, डेवलपमेंट। तो डेवलपिंग की जगह हम क्या लिख देंगे, डेवलपमेंट। और इस तरीके से देखिए ये बड़ा सा क्वेश्चन भी, ये क्वेश्चन भी बिना पढ़े बिना समझे बिना जाने यूं ही हम लोगों से बन गया। देखिए क्वेश्चन पूछा गया था आपके बैंक ऑफ बड़ौदा क्लर्क में, ठीक है। आगे बढ़े यहाँ से, तो अगला क्वेश्चन क्या है, अगला क्वेश्चन देखिए, in spite of being a clear winner, ठीक है, he was not given the best. अब बेस्ट क्या है, superlative degree of adjective, good, better, best. अब बेस्ट है एडजेक्टिव, ये है आर्टिकल, इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे चाहिए noun, इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे चाहिए noun. ये ऑफ क्या है, प्रेपोजिशन, इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे क्या चाहिए, noun. तीन तीन कॉन्सेप्ट चीख चीख के कह रहा है दोस्तों कि यहाँ पे क्या चाहिए, यहाँ पे हमें चाहिए noun. और यहाँ पे लिखा हुआ है एम्प्लॉय, एम्प्लॉय का मतलब होता है भर्ती करना, रिक्रूट करना, सेवा में लेना, रखना, काम पे रखना। बात समझ में आई, रखना। और हिंदी में क्या लगा हुआ है, ना, रखना, काम में लेना, काम पे रखना।
क्या लगा हुआ है? ना। और हिंदी का कोई भी मूल शब्द जिसके लास्ट में ये वाला ना लगा हो वो क्या होता है? वो होता है वर्ब। क्या होता है? क्रिया होता है। हमें यहाँ पे जरूरत है noun की, लिखा हुआ है क्रिया। एम्प्लॉय के जगह हम क्या लिख दें? एम्प्लॉय के जगह यदि हम लिख दें एम्प्लॉय, क्या लिख दें? एम्प्लॉय के जगह हम यदि लिख दें एम्प्लॉय, क्या लिख दें? इस एम्प्लॉय के जगह हम यदि लिख दें एम्प्लॉय, क्या लिख दें? हम लिख दें एम्प्लॉय। तो एम्प्लॉय का मतलब होता है दोस्तों कर्मचारी। क्या होता है? कर्मचारी। जैसे हम यहाँ काम करते हैं, आप अभी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी में लगे हैं, आप जिस दिन सिलेक्ट हो जाएंगे आप भी किसी डिपार्टमेंट में काम करने वाले क्या कहलाएंगे? कर्मचारी कहलाएंगे, आप भी कहलाएंगे एम्प्लॉय। तो यहाँ एम्प्लॉय की जगह क्या लिखना होगा? एम्प्लॉय लिखना होगा। इस प्रकार से एम्प्लॉय लिख के आप यहाँ पे देख पा रहे हैं कि इस क्वेश्चन को भी हम लोगों ने बिना पढ़े, बिना जाने, बिना समझे यूं ही मस्ती मजाक में खेलते कूदते मुस्कुराते मुस्कुराते क्वेश्चन को बना दिया। आइए चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये रहा हमारा अगला क्वेश्चन। ये देखिए पीएनबी बैंक में पूछा गया है। We informed customers that there will be no interrupting. ये देखिए नो क्या लगा हुआ है? नो, वही बात, नो वे नो वे, ठीक है। No position is also a good position. अब ये देखिए नो, नो क्या होता है बेटा? नो होता है एडजेक्टिव। नो क्या होता है? नो होता है एडजेक्टिव। एडजेक्टिव के बाद क्या आता है? तो एडजेक्टिव के बाद आता है noun. एडजेक्टिव के बाद क्या आता है? noun. noun के पहले क्या आता है? एडजेक्टिव। एडजेक्टिव के बाद noun, noun के पहले एडजेक्टिव। बात समझ में आ रही होगी। चलिए ये इन, इन क्या है? प्रेपोजिशन। प्रेपोजिशन के पहले क्या आता है? noun आता है। इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे चाहिए noun, इसके अकॉर्डिंग यहाँ पे चाहिए noun. और इंटरप्ट के लास्ट में क्या लगा हुआ? आईएनजी लगा, आईएनजी लगा, अर्थात वो वर्ब का चौथा फॉर्म है, आईएनजी फॉर्म है, अर्थात वो क्या है? ये है वर्ब। तो वर्ब को क्या कर दे? noun बना दे। इंटरप्टिंग को क्या लिख दे? इंटरप्शन लिख दे। इंटरप्टिंग को क्या लिख दे? इंटरप्शन लिख दे। इसका एनजी काट के ओ एन लगा दे। लास्ट में क्या लग गया? I O N, I O N लग गया तो क्या बन गया? noun. क्योंकि हमने आज ही के क्लास में आपको पढ़ाया मेंटनेस, C E T Y I O N, dom हो, टी एच और एच लगा हो तो वो वर्ड क्या होता है? वो वर्ड होता है noun. बात समझ में आ रही है? तो चलिए दोस्तों इसके बाद अब हम लोग चलते हैं यहाँ से आगे अगले क्वेश्चन की तरफ। ये देखिए ये है हमारा अगला क्वेश्चन। कहाँ पूछा गया है भाई? Hostel warden में। कब पूछा गया है? 2016 में। तो आपके Hostel warden एग्जाम में पूछा गया, स्टेट लेवल एग्जाम में पूछा गया, स्टेट बोर्ड एग्जाम में पूछा गया। ये आपका क्वेश्चन है। इसमें क्या करना, चूज द करेक्ट सेंटेंस। आपको करेक्ट सेंटेंस ढूंढना है। अब करेक्ट सेंटेंस कैसे ढूंढे? noun का यूज कर लीजिए जो आज आप पढ़े हैं। ये वर्ब क्या है? वर्ब है। ये late, due to, due to होता है प्रेपोजिशन, द ब्लो आउट। अब ये द क्या है? आर्टिकल। आर्टिकल के बाद क्या आएगा? noun आएगा। ब्लो आउट क्या है? noun है, ठीक है।
We were late due to the blow out. Blow out क्या होता है? फूंक मार के बुझा देना, तेज हवा का आंधी हो, झोंका हो, ठीक है, ठीक है, बात समझ में आ रही है। जैसे आपने गाना सुना था आवारा हवा का झोंका हो, ठीक है, आप में से कुछ लोगों को याद आ रहा होगा। तो इस तरीके का जो झोंका होता है उसको क्या बोलते हैं? उसको बोलते हैं ब्लो आउट। तो हम लोग लेट थे इस तूफान के कारण, आंधी के कारण, हवा के झोंके के कारण, ऐसा होता नहीं है। तो ये सेंटेंस हमारा गलत है। अब देखिए ये आर, आर क्या होता है? पॉसेसिव एडजेक्टिव। आगे हम लोग प्रोनाउन का टेबल पढ़ेंगे, प्रोनाउन के टेबल में पढ़ेंगे I, my, mine, me, we, our, ours, us. तो फिलहाल आप काम चलाइए, हमारी बातों को समझ लीजिए, हम कह रहे हैं इसलिए मान लीजिए। ये आर क्या है? पॉसेसिव एडजेक्टिव, पॉसेसिव एडजेक्टिव है, कोई भी है लेकिन यह है तो एडजेक्टिव, एडजेक्टिव है तो एडजेक्टिव के बाद क्या आएगा? noun आएगा। यहाँ देखिए नेस्ट लगा हुआ है, our lateness was due to the blow out, blow out power, ठीक है, ब्लो आउट पावर के कारण, उसके हवा के इस शक्ति के कारण हम लोग लेट हो गए। तो कई बार ऐसा होता है, ज़्यादा आंधी तूफान होता है तो हम लोग गाड़ियों को नहीं चला पाते, ठीक है। ये इसमें लिखा है, ये सेंटेंस हमारा करेक्ट है, बात समझ में आ रही है। नेक्स्ट आगे बढ़े, अब यहाँ से आगे बढ़ते हैं। The highways slippery due to the ice, highways, highways और ये स्लिपरी, ये कहना चाहिए था the highway was slippery due to the ice. जो हाईवे था, हाईवे पर जो सड़क था वो स्लिपरी था, क्यों था भाई? आइस के कारण। ऐसा होता तो सेंटेंस सही होता, बट फिलहाल ये सेंटेंस क्या हो गया? इनकरेक्ट। ये क्या हो गया? इनकरेक्ट, ठीक है। Next, due to the weather there was a large crowd, मतलब मौसम के कारण वहाँ वहाँ बहुत भीड़ था। ऐसा कभी होता है क्या? नहीं होता। अच्छा मौसम, खराब मौसम के कारण भीड़ होता, ऐसा लिखा होता तो सेंटेंस सही होता। तो ये भी गलत हो गया, ये भी गलत, तो ए गलत, सी गलत, डी गलत। आपका करेक्ट आंसर क्या बना? बी बना। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं यहाँ से अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए अगला क्वेश्चन क्या है, दैट डायमंड इज वन. ये इज क्या है? वर्ब है। ये वन क्या है यहाँ पे? तो ये वन क्या है भाई? तो डायमंड को किसमें मेजर करते हैं? कैरेट में, ठीक है। जैसे आपने सुना होगा कोहिनूर हीरा, किसमें उसकी शुद्धता हम लोग किसमें मापते हैं भाई? कैरेट में, ठीक है। कैरेट में डायमंड का वेट भी मेजर किया जाता है, ठीक है। ये और ज़्यादा बेहतर आपको साइंस वाले पढ़ा पाते हैं, साइंस वाले और ज़्यादा बेहतर बता पाते हैं। तो वन कैरेट, अब ये देखिए कैरेट, इस कैरेट का मतलब क्या होता है? गाजर होता है। ये कैरेट मेजरमेंट यूनिट है, तो हमारा मेजरमेंट यूनिट आ जाएगा डायमंड का ये वाला कैरेट। ये कैरेट ऐसा कोई वर्ड होता नहीं है, ये कराटे ऐसा होता नहीं है, कराटे के लिए यहाँ पे सी की जगह के लिखना होता है, तो ये वर्ड भी गलत है। तो इस क्वेश्चन का हमारा करेक्ट आंसर क्या बना? करेक्ट आंसर बना ऑप्शन नंबर बी सेकंड, ठीक है। आगे बढ़ते हैं यहाँ से अगले क्वेश्चन की तरफ। ये देखिए, ये रहा हमारा अगला question, select the correct sentence from the following sentences, ठीक है। ये देखिए आपके संयुक्त भर्ती परीक्षा में पूछा गया है, कब का पूछा गया क्वेश्चन है ये? तो 2017 का पूछा गया क्वेश्चन है। अब यहाँ पे देखिए एपोस्ट्रोफी एस का यूज कैसे किया जाता है। जैसे मान लीजिए कि ये बॉय है, तो बॉय क्या है? सिंगुलर है। बॉय का प्लूरल क्या होगा? तो बॉयज होगा। क्या होगा? बॉयज होगा।
बात समझ में आ रही है। अब यहाँ पे कॉन्सेप्ट यह है कि यदि लड़के का पेन कहा जाए तो लड़के का पेन सिंगुलर noun हो तो ऐसे एपोस्ट्रोफी एस लगाते, लड़कों का पेन तो लड़कों का, लड़कों के लिए क्या यूज करेंगे, तो सबसे पहले ऐसे प्लूरल। तो ऐसा कोई भी noun जिसका प्लूरल या ऐसा कोई भी noun जिसके प्लूरल फॉर्म में लास्ट में एस या ई एस लगा हो, एस एच लगा हो, उसके लास्ट में केवल एपोस्ट्रोफी लगाते हैं, न कि एपोस्ट्रोफी एस लगाते हैं। बात समझ में आई? उसके लास्ट में केवल एपोस्ट्रोफी लगाते हैं, न कि एपोस्ट्रोफी एस लगाते हैं। क्लियर? चलिए आइए इसको हम लोग यहाँ पे सीखते हैं। यहाँ पे इसी कॉन्सेप्ट का यूज किया गया है। देखिए ये फोर डे, तो चार दिन होगा या चार दिनों, ठीक है, चार दिन या चार दिनों, ठीक है, तो चार दिन नहीं होता, चार दिनों से लापता है, छुट्टी पे है, तो ये पहले गलत हो गया। अब यहाँ ये, ये फोर डेज, ये तो सही है, ही हैड लीव। अब ये देखिए हैड है, हैड के साथ लीव नहीं होगा, ही हैड, हैड के साथ क्या आता है, वर्ब का थर्ड फॉर्म आता है, तो इसलिए ये गलत हो गया। अब यहाँ जाइए, फिर से ये हैड, हैड के साथ लीव, तो ये फिर गलत हो गया। ये देखिए हैड फोर डेज, चार दिनों, और चार दिनों की छुट्टी पे है, फोर डे, डे का प्लूरल बना हुआ है डेज, और इसके लास्ट में लगा है केवल और केवल एपोस्ट्रोफी, अर्थात ये सेंटेंस हमारा करेक्ट है। क्लियर? आगे बढ़ते हैं, यहाँ से चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये देखिए, ये क्वेश्चन आपके पटवारी एग्जाम में पूछा गया, कब पूछा गया, दो हज़ार सत्रह में पूछा गया है। आइए इसको हम लोग यहाँ पे सीखते चलें, देखते चलें क्या है इस क्वेश्चन का रहस्य। The ship was cast away, ये देखिए ये क्या है, वर्ब है, वर्ब के बाद आया अर्थात ये ऑब्जेक्ट है, ये क्या है, प्रीपोजिशन है, प्रीपोजिशन के पहले क्या आएगा, noun आएगा। The ship was cast away on the coast of Africa, Africa के तट पे, कोस्ट का मतलब क्या होता है, तट होता है, ठीक है, तो अफ्रीका के तट पे जो जहाज था वो क्या हो गया होगा, खराब हो गया होगा, इससे ज्यादा थोड़ी कुछ होगा। जैसे टाइटेनिक मूवी आपने सुना होगा, उसका सीन आपने देखा होगा, जो जहाज था, जो टाइटेनिक जहाज थी, पानी की जहाज जो टाइटेनिक थी, वो आइस के टुकड़े से टकरा के क्या हो गई, टूट गई, खराब हो गई। ठीक है, बात समझ में आई। आइए यहाँ पे जो ऑप्शन दिए गए हैं इन सबों का मीनिंग हम आपको समझाते चले। लोइटर का मतलब होता है आवारा के तरह घूमना, यहाँ वहाँ बिना काम के, पर्पजलेस, उद्देश्यहीन तरीके से इधर उधर घूमना, आवारागर्दी करना, टाइम पास करना, बात समझ में आई, ये है लोइटर। एक्सटॉल क्या होता है भाई, एक्सटॉल का मतलब होता है प्रशंसा करना, एक्सटॉल एज किसी के रूप में किसी की प्रशंसा करना, जैसे वो हमारे क्लास का सचिन तेंदुलकर है, बात समझ में आई। तो एक्सटॉल का मतलब होता है प्रशंसा करना। रेक का मतलब होता है टूटना, खराब होना, बिखर जाना। एंकर का मतलब क्या होता है भाई, एंकर का मतलब होता है समंदर या नदी का नीचे वाला जो पार्ट होता है, उसका जो बॉटम पार्ट, ठीक है, उसको बोलते हैं एंकर, ठीक है। चलिए यहाँ से आगे बढ़े तो यहाँ पे कास्ट अवे का हम लोगों को क्या करना था, मीनिंग बताना था। तो कास्ट अवे का मीनिंग क्या निकल रहा था, टूटना, खराब हो जाना। तो टूटना खराब हो जाना से रिलेटेड एक ही वर्ड है हमारे पास, ऑप्शन नंबर सी। कौन सा है, ऑप्शन नंबर सी। चलिए यहाँ से आगे चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ।
अगला क्वेश्चन देखिए क्या है, द कंट्रीज इकोनॉमी इज। अब यहाँ जरा आप देखिए फिर से, यहाँ आप जरा फिर से देखिए इस क्वेश्चन में, यहाँ देखिए ये क्या है, एपोस्ट्रोफी एस। एपोस्ट्रोफी एस के पहले कंट्री क्या है, noun. एपोस्ट्रोफी एस के बाद इकोनॉमी क्या है, noun. ये इन, इन क्या है, प्रेपोजिशन है। सीरियस, देखिए सीरियस क्लास में क्या लगा हुआ, ओ यू एस, ओ यू एस लगा हुआ हो, यदि किसी भी वर्ड के एंडिंग में ओ यू एस लगा हुआ हो तो वो वर्ड क्या होता है, वो वर्ड होता है एडजेक्टिव। क्या होता है, वो वर्ड होता है एडजेक्टिव। तो ये सीरियस क्या हो गया, एडजेक्टिव हो गया। अब सीरियस यदि हमारा एडजेक्टिव हो गया तो एडजेक्टिव के बाद क्या आएगा, तो एडजेक्टिव के बाद क्या आता है, एडजेक्टिव के बाद आता है noun. क्या आता है, एडजेक्टिव के बाद आता है noun, ठीक है। तो ये डेंजर क्या हो गया हमारा, डेंजर हो गया हमारा noun, ठीक है। बात समझ में आई। अब देखिए हमें इस क्वेश्चन में करना क्या है, select a word from the following that can be substituted for the underlined words. मतलब ये जो अंडरलाइन किया हुआ वर्ड था, सीरियस डेंजर था, इसको आपको सब्स्टिट्यूट करना है, अर्थात इसको दूसरे वर्ड से रिप्लेस करना है। तो डेंजर से रिलेटेड आपको यहाँ पे वर्ड चूज करना होगा। तो आइए सबसे पहले हम लोग यहाँ पे ऑप्शन का मीनिंग जानने का प्रयास करें। विजिल, विजिल का मतलब होता है रत जगा करना। जैसे दुर्गा पूजा, गणेश पूजा या अलग अलग त्योहारों में हम लोग जागरण करते हैं, रात भर जाग के जो भगवान का प्रेयर करते हैं, भजन कीर्तन करते हैं, गुणगान करते हैं, यही इसका मीनिंग होता है विजिल। विजिल मतलब रात जगा करना, ठीक है। अब ये अलग बात है कि कुछ लोग रात भर जागते रहते हैं किसी की याद में, ठीक है, बातें समझ में आ रही है। तो कुछ लोग जागा करते हैं किसी के याद में, रात भर जागा करते हैं किसी के याद में, कुछ लोग मोबाइल चलाते हैं, कुछ लोग कुछ और किया करते हैं, ठीक है। चलिए यहाँ से आगे बढ़ते हैं। एनोमेली, एनोमेली का मतलब होता है विसंगति। विसंगति क्या होता है, अलग अलग चीज़ें, माने किसी चीज़ को मिला करके किसी को कुछ खराब कर देना। जैसे मान लीजिए कि आप एक भोले भाले इंसान हैं, आफ्टर जॉब आपकी दोस्ती एक ऐसे इंसान से हो गई जो बहुत बड़ा शराबी था, जो बहुत बड़ा नशेबाज था, ठीक है। तो अब आपकी जो संगति थी वो क्या हो गई, विसंगति, कुसंगति हो गई। तो इस तरीके के चीज़ों को बताने के लिए हम लोग क्या यूज़ करते हैं, एनोमेली मतलब विसंगति। खराबी, पेरिल का मतलब होता है खतरा। पेरिल का मतलब क्या होता है, पेरिल मतलब खतरा। डिफिकल्टी मतलब कठिनाई, ये तो आप जानते ही हैं। तो यहाँ पे डेंजर से रिलेटेड वर्ड कौन सा है हमारा, ऑप्शन नंबर सी, अर्थात पेरिल। कौन सा है, option number C, peril. Next आगे बढ़ते हैं यहाँ से अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन यहाँ देखिए क्या है, ये देखिए वैदिक, ये वैदिक क्या है, आईसी लगा हुआ है। वैदिक क्या है, आईसी लगा हुआ है। अब यहाँ देखिए श्री औरबिंदो घोष, ये जो औरबिंदो घोष है, demonstrated the world that the real India, इन्होंने दिखाया बताया कि रियल इंडिया क्या है भाई, the India of Vedic dash could survive. ये क्या है, वर्ब है। तो वर्ब के पहले यहाँ क्या आएगा, वर्ब के पहले आएगा कोई ना कोई सब्जेक्ट, अर्थात यहाँ आएगा कोई ना कोई noun. एडजेक्टिव के बाद क्या आएगा, कोई ना कोई noun आएगा, ठीक है। Survive and absorb into herself all alien cultures, मतलब औरबिंदो घोष एक ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने ये बताया दुनिया को कि रियल भारत वो भारत है जो दुनिया के सारे विदेशी कल्चर्स को अपने अंदर समाहित कर लेगा, लेकिन अपना कल्चर नहीं तोड़ेगा, ठीक है, अपना कल्चर नहीं छूट सकता। जैसे आप देखिए सदियों से वर्षों से देखिए, सैकड़ों वर्षों से देखिए, अलग अलग देश के अलग अलग देश के जो कल्चर थे, सभ्यता थे, सारा का सारा देश बदल गया, लेकिन भारत अभी तक एक ऐसा देश बना हुआ है जिसने दुनिया के सभी नई चीज़ों को अपने अंदर समाहित किया, लेकिन अपना पुराना कल्चर नहीं खोया, अपनी पुरानी सभ्यता, संस्कृति, रस्मों रिवाजों को नहीं खोया। ठीक है, ये अभी भी अपने प्राचीन परंपरा के साथ नवीनतम चीज़ों को समाहित किए हुए है और आगे भी समाहित करता हुआ चला जा रहा है। ठीक है, ये ऐसा हमारा देश है भारत। तो अब ये देखिए यहाँ पे औरबिंदो घोष जो हैं ये कैसे व्यक्ति हुए, भविष्य दृष्टा, इसको कहते हैं भविष्य दृष्टा। जो अब से सौ साल पचास साल आगे की चीज़ों को देख ले, उसका अनुमान लगा ले, उसके बारे में बताए, ऐसे लोगों को क्या कहते हैं, कहते हैं भविष्य दृष्टा। क्या कहते हैं, भविष्य दृष्टा, जो भविष्य की बातों को पहले ही जान जान ले, समझ ले और उसकी चर्चा कर दे। अब यहाँ ये ये सीयर्स, ये सीयर्स क्या होता है भाई, इसी को कहते हैं भविष्य दृष्टा। क्या कहते हैं, भविष्य दृष्टा, दूरदर्शी एक प्रकार का। ये सीयर क्या होता है भाई, जैसे आप देखेंगे कि कहीं पे आ, कोई बड़ा सा पेड़ हो, कोई बड़ा सा पेड़ हो, और बारिश के बाद या कुछ समय के बाद आप देखेंगे कि उस बड़े से पेड़ के आसपास छोटे छोटे उसी टाइप के पौधे, वही पौधे, उसी का छोटा छोटा जो प्लांट है वो उगना शुरू करता है। ऐसे छोटे छोटे प्लांट को क्या कहते हैं, ये सीयर्स कहते हैं। इस सीयर का मीनिंग क्या होता है, इसका मतलब होता है सूखना, जलना, सिकुड़ना, ठीक है, मुरझाना। ये सीयर्स क्या होते हैं भाई, तो जो चिड़िया का चोंच है उससे रिलेटेड ये वर्ड है। चिड़िया का जो चोंच होता है, बीक होता है, उससे रिलेटेड ये वर्ड है। उस पर जो फ्लेसी पार्ट होता है उसको कहते हैं सीयर्स। ठीक है, क्लियर है। तो यहाँ पे चाहिए था हमें noun, और noun क्या है, तो एकमात्र ये है सीयर्स। ठीक है, प्लांट का यहाँ पे कोई ज़रूरत नहीं है, सिकुड़ने से यहाँ कोई मतलब नहीं है, चिड़िया के चोंच से यहाँ कोई मतलब नहीं है। तो हमारा इस क्वेश्चन का आंसर क्या बना, इस क्वेश्चन का आंसर बना हमारा ऑप्शन नंबर ए। क्या बना, ऑप्शन नंबर ए बना। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं हम लोग, चलते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ। देखिए हमारा अगला क्वेश्चन क्या है, after a few minutes the jury gave. अब सबसे पहले ये समझे कि ज्यूरी क्या है। ये देखिए आर्टिकल, आर्टिकल के बाद आ रहा है ज्यूरी, मतलब ये क्या है, noun है। ये क्या है, वर्ब है। वर्ब के पहले क्या आएगा, यहाँ पे सब्जेक्ट आएगा, अर्थात ये क्या है, दोनों कॉन्सेप्ट के अकॉर्डिंग ये हमारा क्या है, तो ये हमारा noun. ठीक है, अब ज्यूरी होता क्या है, सबसे पहले समझे। ज्यूरी होता है ग्रुप ऑफ जजेस, जजों के समूह को कहते हैं ज्यूरी। मतलब अगर एक जज है तो उसको ज्यूरी नहीं बोलेंगे, दो जज हो गए, तीन हो गए, चार हो गए एंड सो ऑन, तो इसको हम लोग क्या बोलेंगे, बोलेंगे ज्यूरी। ठीक है, अब देखिए जूरी जो वर्ड है ये है कलेक्टिव noun, चूंकि एक से ज़्यादा लोग हैं तो कलेक्शन हो गया, भीड़ हो गया, इकट्ठा हो गया, तो ये हो गया कलेक्टिव noun. अब इसमें दो बातें हैं, ये यदि आपस में यूनाइटेड हो, जैसे कोई डिसीजन देना हो, ठीक है, तो डिसीजन जो भी दिया जाएगा वो यूनेनिमस होगा। अगर यूनेनिमस है तो उस मामले में इसी को हम लोग मानते हैं सिंगुलर, इसी को वर्ब देते हैं सिंगुलर। क्या मानेंगे, सिंगुलर देंगे और वर्ब देंगे सिंगुलर। जैसे अपना पार्लियामेंट, संसद या लोकसभा या राज्यसभा कोई भी आप ले लीजिए, ठीक है। ये यदि इंडिया पाकिस्तान के बीच में कभी वॉर होता है, युद्ध छिड़ जाता है, तो उस मुद्दे पे भारत के लोकसभा हो या राज्यसभा हो या पूरे संसद भवन की चर्चा कर ले, चाहे नेता किसी पार्टी का हो, किसी तरह का हो, निर्दलीय हो या किसी पार्टी का हो, सत्ता का हो, विपक्ष का हो, किसी तरीके का हो, सारे के सारे नेता एक स्वर से यही कहते हैं कि इंडिया को पाकिस्तान के ईंट का जवाब पत्थर से देना चाहिए। अर्थात इस मुद्दे पे पूरे के पूरे पार्लियामेंट या लोकसभा या राज्यसभा के सभी लोग क्या हो गए, एकजुट हो गए। लेकिन जैसे ही वहां पे उसी पार्लियामेंट में, उसी लोकसभा में, उसी राज्यसभा में जैसे ही बात होती है कि चुनाव में महिलाओं को पचास प्रतिशत आरक्षण दे दिया जाए, तो आप देखते होंगे या आपने कभी नोटिस किया होगा, नहीं किया होगा तो अब आप हमसे जान लीजिए, वहीं पे यही जो ग्रुप होता है लोकसभा में, राज्यसभा में या पूरे के पूरे पार्लियामेंट की बात कर लें, कुछ लोग उसके फेवर में होते हैं, कुछ लोग अगेंस्ट में होते हैं और कुछ लोग चुपचाप सदन से वॉकआउट कर लेते हैं, बाहर चले जाते हैं। मतलब वो दूल्हा के भी चाची हैं और दुल्हन के भी चाची हैं। बात समझ में आ गया? ठीक है, आगे बढ़ते हैं यहाँ से हम लोग। तो ऐसा ही कुछ अब हम लोगों को यहाँ पे चाहिए। और ये देखिए वर्डिक्ट, वर्डिक्ट क्या होता है भाई? वर्डिक्ट होता है noun, ठीक है। वर्डिक्ट क्या होता है? जनादेश, फैसला, ठीक है। तो ये क्या है? noun है। अब इसके पहले हमें क्या चाहिए था? हमें चाहिए पॉसेसिव एडजेक्टिव। ये देखिए, ये भी पॉसेसिव एडजेक्टिव, ये भी पॉसेसिव, ये भी पॉसेसिव एडजेक्टिव, ये भी, चारों के चारों यहाँ पे हैं पॉसेसिव एडजेक्टिव। अब ये जो ग्रुप होता है इसको हम लोग मानते हैं नॉन लिविंग। क्या मानते हैं? नॉन लिविंग मानते हैं। सबसे पहले नॉन लिविंग माने या नहीं माने, हिज का यूज करते हैं मेल के लिए, हर का यूज करते हैं फीमेल के लिए, आर का यूज करते हैं जब ये एक से ज़्यादा हो। तो एक से ज़्यादा तब होता जब ये आपस में जुड़ी डिवाइडेड होता, बटा हुआ होता। तो फैसला देना है, यूनेनिमस होना है, यूनेनिमस होना है तो सिंगुलर मानना है, सिंगुलर मानना है तो ही सी इसके लिए हम लोग यूज़ कर नहीं सकते। अब इसके लिए हम लोग क्या यूज़ करेंगे? इट का यूज़ करेंगे। हमारा करेक्ट आंसर क्या बनेगा? हमारा करेक्ट आंसर बनेगा ऑप्शन नंबर सी, इट्स, ठीक है। नेक्स्ट, अब देखिए यहाँ पे इट्स में भी आप में से बहुत सारे बच्चों को डाउट होता है। इट्स ऐसे भी लिखते हैं और इट्स ऐसे भी लिखते हैं, ये पोस्ट ऑफिस लगा के। ये जो इट्स लिखते हैं इसका मीनिंग होता है इट इज. क्या मीनिंग होता है? इसका मीनिंग होता है इट इज, इट इज. और ये है पॉसेसिव एडजेक्टिव। इसके बाद क्या आएगा? तो ये इट्स जो लिखते हैं, ये जो आप इट्स लिखते हैं, इसके बाद यहाँ कोई ना कोई noun आएगा, प्रोनाउन आएगा, अर्थात कोई ना कोई ऑब्जेक्ट आएगा, जैसे इट्स मी, इट्स आई वगैरह वगैरह, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं एक और नए क्वेश्चन की तरफ। यहाँ पे देखिए ये मेनी क्या होता है भाई? तो मेनी आपका बचपन से जाना पहचाना क्या है? एडजेक्टिव। एडजेक्टिव के बाद क्या आता है? तो एडजेक्टिव के बाद लिखा जाता है noun. एडजेक्टिव के बाद क्या लिखा जाता है? एडजेक्टिव के बाद लिखा जाता है noun, ठीक है। बातें समझ में आ रही है। तो यहाँ पे क्या चाहिए? कोई ना कोई noun. ये क्या है? ये है प्रीपोजिशन। क्या है ये? प्रीपोजिशन। इसके पहले क्या चाहिए? यहाँ पे चाहिए कोई ना कोई noun. अब देखिए मेनी के बाद आने वाला सब कुछ कैसा होता है? प्लूरल होता है। क्यों होता है भाई? मेनी का मतलब होता है कई, अनेक अर्थात एक से ज़्यादा। अब जरा आप ध्यान दीजिए, हिंदी ग्रामर में और इंग्लिश ग्रामर में, दोनों ग्रामर में यहाँ पे समानता है कि वचन दो ही प्रकार के होते हैं, एक वचन और बहुवचन। मतलब एक है व्यक्ति या वस्तु तो सिंगुलर, और एक से ज़्यादा हो गया व्यक्ति या वस्तु तो हो गया प्लूरल। तो यहाँ पे क्या चाहिए? प्लूरल वाला कॉन्सेप्ट चाहिए। अब देखिए प्लूरल क्या है? एक ही स्टोरीज, अर्थात ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट यहाँ से आगे बढ़ते हैं, चलते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। ये देखिए, ये एक मुहावरा है, ये प्रोवर्ब है, सेइंग है। A stitch in the times saves nine. सीधा आंसर क्या है? नाइन। ठीक है, तो इसी के साथ आज के अपने इस क्लास को हम लोग यहाँ पे समाप्त करते हैं और मिलते हैं आज ही के तरह फिर कुछ नए कॉन्सेप्ट के साथ, नए एक्सप्लेनेशन के साथ, नए तरीकों के साथ, नए क्वेश्चन के साथ। फिर मिलते हैं हम लोग अपने अगले क्लास में। तब तक के लिए आप सब लोग हमारे इस वीडियोस को देखते रहिए और आपको यदि इसमें कहीं भी कुछ भी एक परसेंट भी डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं, टेलीग्राम पे पूछ सकते हैं, और भी कई सोर्सेस हैं जिसका लिंक आपको यूट्यूब में हमारे कमेंट बॉक्स में दिया हुआ होता है, तो आप वहां से लिंक पे जाके भी उस सोर्स का यूज़ करके भी आप हमसे प्रश्नों के डाउट पूछ सकते हैं। ठीक है, तो तब तक के लिए आप सबों का बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद।